Hello everyone, a very good morning to all of you. मेरा नाम है chandan sharma और study iq के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। काइंडली एक बार कमेंट में कंफर्म कर दीजिए कि क्या आपको मेरी आवाज़ क्लियरली सुनाई दे रही है। Please confirm in the comment section so that we can start with our today's lecture. ठीक है, कमेंट में एक बार येस टाइप कर दीजिएगा ताकि मुझे भी क्लैरिटी मिल जाए दैट एवरीथिंग इज फाइन। ठीक है, सो हफ्ते का दूसरा दिन और उम्मीद करता हूं कि कल की आपने वीडियो देख ली है। कल हमने बेसिकली अप्रैल मंथ के Indian Express के न्यूज़पेपर से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs थे, जिनके आपके प्रीलिम्स में आने के भी काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं, उनको कॉम्प्रिहेंसिवली कवर किया था और उसका पीडीएफ मैं टेलीग्राम पे शेयर कर चुका हूँ। उम्मीद करता हूँ कि उस वीडियो से और उस टेलीग्राम में सेंड किए गए पीडीएफ की मदद से आप अपने Current Affairs की रिवीजन काफ़ी अच्छे से कर पा रहे हैं। And carrying on our initiative, आज हम 9th मई के इंपॉर्टेंट Current Affairs को आपके साथ डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो जिन्होंने हमें पहली बार ज्वाइन किया है उनको मैं ये बता दूं कि ये Indian Express की सीरीज है। आप जानते हैं कि किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की अगर आप तैयारी करते हैं और उसमें अगर Current Affairs एक इंपॉर्टेंट पार्ट है तो न्यूज़पेपर बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स है Current Affairs को कवर करने का। अब न्यूज़पेपर्स में से there are many newspapers which are equally good, उन्नीस बीस का फर्क रहता है, but over a period of time हमने एनालाइज किया कि Indian Express एक ऐसा न्यूज़पेपर है जो अपने आर्टिकल्स को मॉडिफाई कर रहा है, रिवैम्प कर रहा है to fulfil the demand of various exams, चाहे वो बैंकिंग का पेपर हो, चाहे वो यूपीएससी का हो, आरबीआई नाबार्ड हो, इवन क्लैट का भी। ठीक है, इसका जो एक्सप्लेन सेक्शन है particularly it is very good और ये अलग अलग एग्जाम्स को केटर करता है। तो इसलिए टीम study iq ने डिसाइड किया है कि हम ये इनिशिएटिव स्टार्ट करेंगे सो that इस न्यूज़पेपर की मदद से मैक्सिमम कवरेज करके आपके Current Affairs की अच्छी तैयारी करा दी जाए। इसी के साथ बहुत से बच्चों का ये सवाल रहता है कि सर क्या हमारी ये वीडियो सफिशिएंट है? देखो बेटा, यूपीएससी जैसे एग्जाम की अगर बात करें या किसी भी एग्जाम की बात करें, सफिशिएंट तो कुछ नहीं होता। There will always be something जो आउट ऑफ द ब्लू पूछी जा सकती है। बट हाँ, अगर आप इन वीडियोस को अच्छे से देख रहे हो और अलॉन्ग विद दिस कोई एक मंथली कंपाइलेशन आप फॉलो कर रहे हो, वो किसी भी इंस्टीट्यूट की हो सकती है। There are many good institutes all around us. ठीक है, इवन study iq भी एक मंथली कंपाइलेशन पे वर्क कर रही है जो बहुत जल्द मार्केट में भी रिलीज होगी। तो these videos plus any one compilation, monthly compilation, उससे आपकी काफी अच्छी तैयारी हो सकती है Current Affairs की। इतना भी अगर कर लोगे और उसको याद कर पा रहे हो तो हाँ, सफिशिएंट है। ठीक है, तो इस टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना जहां पे मैं पीडीएफ शेयर करता रहता हूं, एंड इंस्टाग्राम पे भी मेरे साथ जरूर कनेक्टेड रहना। एंड दोस्तों, कभी-कभी ऐसा हो जाता है that due to a little busy schedule, classes होती हैं, सेशंस होते हैं, कंटेंट भी बनाना पड़ता है, तो समटाइम्स थोड़ा सा डिले आ जाता है रिप्लाई करने में, ऐसा हो जाता है। But still I try my best कि आपके जवाब और आपकी क्वेरीज को रिजॉल्व कर दिया जाए। ठीक है, एंड ये मेरा ईमेल आईडी है, इस ईमेल आईडी पे भी आप मेरे साथ कनेक्ट कर सकते हैं in case you have a query regarding our courses, regarding the upcoming batches etcetera, तो आप यहाँ पर मेरे साथ जुड़ सकते हैं। ठीक है, हैविंग सेड that, आज के न्यूज़पेपर में से जो सबसे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हैं वो ये हैं, इनको हमने एक्सट्रैक्ट करना है और इनमें से इंपॉर्टेंट चीज़ों को समझते हुए हम कुछ एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस करेंगे ताकि हमें ये पता लग जाए कि हम जो पढ़ रहे हैं उसका कोई फ़ायदा है भी या नहीं। ठीक है, और ये चीज़ तभी पता लगती है जब हमें ये कैपेबिलिटी आ जाए कि कोई भी टेक्स्ट हम पढ़ें, सवाल कैसा पूछा जा सकता है। जब तक इस चीज़ की क्लैरिटी नहीं होती तब तक दिक्कत आती है। That is the beauty of this series कि न्यूज़पेपर खुद से पढ़ने से भी ज़्यादा अच्छी ये सीरीज इसलिए है क्योंकि यहाँ पे ना केवल एक न्यूज़ आइटम को, एक इशू को तोड़ दिया जाता है पूरी तरह, बल्कि उसमें से सवाल क्या बन सकता है वो भी हम देखते हैं। ठीक है, एंड नॉट जस्ट दैट, यहाँ पे थोड़े से हम एडुटेनमेंट करते हैं तो कुछ फनी मीम्स भी मैं यूज़ करता रहता हूँ ताकि हम बड़े कूल और फन तरीके से ना केवल इंपॉर्टेंट चीज़ें समझे बल्कि उस मुद्दे के थोड़े फॉरवर्ड और बैकवर्ड लिंकेजेस बना के पूरा एग्जाम रेलिवेंट बात की जाती है। ठीक है, और ये मेरे हिसाब से UPSC aspirants, competitive exam aspirants के साथ साथ anyone who just wants to gain knowledge, उनके लिए भी ये सीरीज काफ़ी अच्छी है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं पहले आर्टिकल से। एक बार मैं ओवरव्यू दे देता हूं आपको। देखो, फर्स्ट आर्टिकल हमारा एनवायरनमेंट से डील करता है। यहाँ पे कूनो नेशनल पार्क और चीतों के बारे में बात की जा रही है। ये काफी देर से न्यूज में है। People appearing in 2023, mark my words, चीते पे आएगा क्वेश्चन। ठीक है, चीता भी पीता है माउंटेन ड्यू ऐड थी पहले। ठीक है, इस पे सवाल बनेगा, डेफिनेटली बनने वाला है, राइट। नेशनल पार्क्स या चीता के लिए जो आ, उसकी जो फेवरेबल हैबिटेट है उसके ऊपर सवाल बन सकता है। चीता से रिलेटेड एक क्वेश्चन आने वाला है। ये कूनो नेशनल पार्क और चीता का मुद्दा बहुत ज्यादा न्यूज में रहा है, इट कैन कम. ठीक है, तो एनवायरमेंट से रिलेटेड है, इसमें इस आर्टिकल के बियॉन्ड में जाने वाला हूं। ठीक है, तो न्यूज़पेपर में आपको इतनी इंफॉर्मेशन मिलेगी, इस वीडियो में आपको इतनी इंफॉर्मेशन मिलेगी और उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी आप सॉल्व कर पाओगे, तो अभी आपको पता भी लगेगा। ठीक है, इसके बाद ओडिशा में एक बहुत पुराना रेलवे स्टेशन है, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज ने डिसाइड किया है कि उसको थोड़ा सा रिवैम्प किया जाए, तो ऑब्वियस सी बात है कुछ स्ट्रक्चर तोड़ना पड़ेगा। तो एक इंटैक्ट नाम की एक सोसाइटी है, ये कल्चरल हेरिटेज को प्रिजर्व करने के लिए काम करती है। इन्होंने मिनिस्ट्री से रिक्वेस्ट की है कि ऐसा ना किया जाए, जो उसका ओरिजिनल हेरिटेज है, ओरिजिनल कल्चर है, उसको प्रिजर्व किया जाए। हाँ, आसपास आप रिवैम्पिंग कर दो, बट ओरिजिनल स्ट्रक्चर को इंटैक्ट रहने दो और उसको हेरिटेज का टैग भी दिया जाए। ठीक है, तो ये इंटैक्ट क्या है, कौन से स्टेशन की बात की जा रही है, हिस्टोरिकली इसकी क्या सिग्निफिकेंस है, we will understand this particular thing here. ठीक है, और ये कल्चर का पार्ट बन रहा है हमारे। ठीक है, कुछ डायनेस्टी का भी नाम यहाँ पे आएगा। इसके बाद हमारे इंडिया में पहली बार इंडियन एयरफोर्स का एक हेरिटेज सेंटर बना है। तो आज आप देख सकते हो हेरिटेज कल्चर, ऐसी न्यूज आइटम्स काफी आई हैं न्यूज़पेपर में। तो एयरफोर्स का हेरिटेज सेंटर बना है, ये किस शहर में बना है, ठीक है, ये मिस्ट्री है, तो आपको वीडियो के लिए वेट करना पड़ेगा। ठीक है, तो उस आर्टिकल के लिए वेट करना पड़ेगा, कौन से शहर में बना है, इसमें क्या खास बात है, राइट, ये सारी चीजें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो वैसे तो जी एस थ्री सिक्योरिटी में इसका लिंक बनता है, ठीक है, क्योंकि इंडियन एयरफोर्स की बात की, की जा रही है तो सिक्योरिटी के साथ इसको कनेक्ट कर सकते हैं, बट एज सच ये डिफेंस एक्सरसाइज नहीं है, एज सच ये कोई इंडियन एयरफोर्स की कोई कैपिटल एक्विजिशन भी नहीं है कि न्यू एयरक्राफ्ट्स आ रहे हैं, कुछ हमने न्यू मिसाइल्स लिए हैं, ऐसा नहीं है। लेकिन एक हेरिटेज सेंटर बन रहा है, तो जी एस थ्री से ज़्यादा ये जी एस वन के साथ कहीं ना कहीं लिंक है इसका। और जनरली ना ऐसी इंफॉर्मेशन मिसलेनियस इंफॉर्मेशन में आती है, ठीक है, मिसलेनियस इंफॉर्मेशन जिसपे प्रीलिम्स पे झट से सवाल बन सकता है, ठीक है, बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड। और ये सवाल इवन डिफेंस एग्जाम्स के लिए भी बन सकता है, ठीक है, आरबीआई, नाबार्ड, ठीक है, और भी कई सारे बैंकिंग एग्जाम्स होते हैं उसमें ऐसे सवाल बन जाते हैं। इवन यूपीएससी भी पूछ सकता है। अगर ये पूछ सकते हैं कि पहला एयर क्वालिटी इंडेक्स कौन से सिटीज़ में लागू हुआ था, तो ऐसे भी चीज़ पूछी जा सकती है। इसके बाद Arab League was in news, Syria को अरब लीग ने निकाल दिया था, ठीक है, सीरियन क्राइसिस, ये जब हम मैं कॉलेज में होता था तब सरीन गैस अटैक कर दिया था सीरिया की गवर्नमेंट ने अपने ही, वेरी गुड वैभव, एक्सीलेंट, ठीक है, चलो अभी फोकस करते हैं यहाँ पे। सी, सरीन गैस अटैक किया था सीरिया की गवर्नमेंट ने अपने ही सिटीजन्स पे अप, उनके रिवोल्ट और रिबेलियन को क्वैश करने के लिए। इसके चलते अरब लीग से सीरिया को निकाल दिया गया था। अब लगभग 12 साल बाद इसको रीइंस्टेट किया जा रहा है। क्या इसकी सिग्निफिकेंस है, अरब लीग क्या है, किस चार्टर से ये अस्तित्व में आया था, कोई बताना चाहेगा अभी? ठीक है वैभव आप ही बताओ, अरब लीग कौन से चार्टर से आया था? बिना गूगल किए बताना है, अगर नहीं आता तो वेट करेंगे हम, ठीक है, इसमें कॉम्प्रिहेंसिवली कवर हो जाएगा। और एक F E C C F O awards मिले हैं, ठीक है, ये नितिन गडकरी साहब ने इनको देना है, तो इससे जुड़ी हुई भी कुछ इंपॉर्टेंट बातें करेंगे। पहली न्यूज़ आइटम पर आ जाते हैं, ठीक है। सबसे पहले मुझे बताओ, ठीक है, ओरल टेस्ट लेते हैं क्योंकि ये न्यूज़ बहुत ज़्यादा चल रही है और इसको हम कई बार कवर कर चुके हैं, ठीक है, दो तीन बार तो I am very sure कि इसको हमने कवर किया हुआ है, ठीक है। मुद्दा अलग अलग रहता है, तो यहाँ पर भी आप कुछ नया सीखने वाले हैं आज। मुझे सबसे पहले ये बताओ, कूनो नेशनल पार्क कहाँ पे है? ठीक है, कूनो नेशनल पार्क कहाँ पे है? राजस्थान में या कहीं और? नहीं राजीव, अब्राहम अकॉर्ड नहीं है, इट्स अभी पढ़ेंगे, ठीक है। अभी कूनो का बताओ। खुशी ने सही बताया, मध्य प्रदेश, नैनिका आंचल, वेरी गुड, लुशना, माधुरी, मध्य प्रदेश, ठीक है, कूनो नेशनल पार्क मध्य प्रदेश है। ये जो चीते आ रहे हैं हमारे कूनो नेशनल पार्क में, ये कौन से प्रोजेक्ट का पार्ट है? Project tiger, is it project tiger? जो चीते इंडिया में लेके आए जा रहे हैं, ठीक है, ये कौन से कौन से प्रोजेक्ट का पार्ट है? It's part of which project? Project project cheetah, ठीक है, सिंपल नहीं, project cheetah, it's part of project cheetah. Project cheetah को एग्जीक्यूट करने वाली नोडल एजेंसी कौन सी है? कम ऑन, ये सारी, ये जो मैं पिन पॉइंटेड बातें बता रहा हूं ना, इसमें से कुछ ना कुछ पक्का आ सकता है प्रीलिम्स में। प्रोजेक्ट चीता को एग्जीक्यूट करने वाली नोडल एजेंसी कौन सी है?
कौन सी अथॉरिटी है? National national tiger conservation authority, ठीक है। प्रोजेक्ट चीता है, right, the project is cheetah, लेकिन इसको एग्जीक्यूट करने वाली जो अथॉरिटी है it is national tiger conservation authority, ठीक है। NTCA is the nodal agency to execute project cheetah. ये चीते आ कहां से रहे हैं, ये किसी ने बता दिया था, शायद राजीव ने बताया था, राइट। खुशी, अभी, विकास, हुसैन, लूशना, माधुरी, सत्यम, ठीक बता रहे हो सब लोग, ठीक है। ये चीते कहां से आ रहे हैं, हम इनको कहां से लेके आ रहे हैं? वेरी गुड माधुरी, नेनिका, नामीबिया से। बेसिकली साउथ अफ्रीका के साथ एग्रीमेंट हुई है, तो साउथ अफ्रीका, नामीबिया, यहां से चीते हम लेके आ रहे हैं। पहले अपने राउंड में, फर्स्ट राउंड में हम नामीबिया से चीते लेके आ रहे हैं, ठीक है। अदरवाइज प्रोजेक्ट में नामीबिया एंड साउथ अफ्रीका दोनों के चीते आएंगे। सबसे पहले हमने नामीबिया से स्टार्ट की है, ठीक है। काफ़ी चीज़ें आपको मालूम है, ठीक है, काफ़ी चीज़ें आपको पता है, ठीक है। तो यहाँ पे फिर हम क्या करें, यहाँ पे तो कुछ रह ही नहीं गया हमारे पास, ठीक है। फिर इस करंट अफेयर में हम क्या करेंगे, चलो अभी ऐसा हुआ है कि ये पर्टिकुलर न्यूज़ इसलिए आई है क्योंकि अभी रिसेंटली ना आ, पांच चीते और कूनो नेशनल पार्क में एक तो रिलीज किए जा रहे हैं। दूसरी चीज़ है अभी रिसेंट वीक्स में दो चीते थे, ठीक है। इन चीतों में क्या है कि इनको कुछ हेल्थ इश्यूज आ रहे हैं, राइट। तो उस हेल्थ इशू की वजह से दे आर डाइंग, ठीक है। एक चीता जो था उसको कार्डियो पल्मोनरी इश्यूज आए जिसकी वजह से उसको ब्रीदिंग में प्रॉब्लम आई, उसके सर्कुलेटरी सिस्टम खराब हो गया and he died. And there was a female cheetah, she was suffering from contracted kidney disease, जिसकी वजह से उसकी बॉडी में जो ब्लड फिल्ट्रेशन का मैकेनिज्म है, मेटाबॉलिज्म है, वो ठीक से काम नहीं किया and even she succumb to death. तो बेसिकली ये एक खतरा नजर आ रहा है कि जो हमारा प्रोजेक्ट चीता था वो खतरे में आ रहा है। अब मुझे ये बताओ, क्या चीता मिलते हैं इंडिया में? अदरवाइज क्या इंडिया में चीता है? चीता इंडिया में है या एक्सटिंक्ट हो चुके हैं? इज इट देयर और is it extinct? Cheetah is, ठीक है, चीता 1952 में एक्सटिंक्ट हो गए थे, ठीक है। और चीता और लेपर्ड क्या सेम चीज है? क्या चीता एंड लेपर्ड ये सेम चीज है? ठीक है, एक्सटिंक्ट इन 1952, गुड नैनिका। चीता जो है, चीता और लेपर्ड, क्या लेपर्ड को ही हिंदी में चीता कहते हैं? क्या ये सेम है? No, cheetah and leopard they are not same, ठीक है। अगर हम लेपर्ड को चीता बोलेंगे तो वो जोर से ऐसे बोलेगा कालीन भैया की तरह कि हमको अपने में मत मिलाइए, हम अलग हैं आपसे, और देख के भी पता लग रहा है अलग हैं। तो इनके बीच का डिफरेंस, कुछ important IUCN related data and what is project tiger all about, ये हम अब डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। So what's important for you guys is कि ये जो प्रोजेक्ट टाइगर था ये हमने एग्रीमेंट थी साउथ अफ्रीका के साथ साइन कर दी थी, ठीक है, इन जनवरी 2023, राइट, जनवरी 2023 में इसको हमने साइन कर दिया था और यहाँ पे हम चीता लेके आएंगे। तो यहाँ पे ideally this infograph is from Ministry of Environment Forest and Climate Change. इनके हिसाब से इंडिया में तीन जगह बनती हैं जहां पर इन चीतास को इंट्रोड्यूस किया जा सकता था। हम इस वक्त कूनो नेशनल पार्क के ऊपर फोकस कर रहे हैं, लेकिन बाकी दो जगहें भी आपको पता होनी चाहिए। मैच टाइप का क्वेश्चन आ सकता है। इसमें से एक जगह है शाहगढ़। शाहगढ़ लगभग एक 4000 किलोमीटर स्क्वायर का एक फेंस्ड रीजन है, इंडिया पाकिस्तान के बॉर्डर के पास है और स्टेट ऑफ राजस्थान में लाई करता है। ये भी चीतास के हैबिटेट को सपोर्ट कर सकता है। दूसरा हमारा है नौरादेही। नौरादेही भी मध्य प्रदेश में ही है, ये मध्य प्रदेश के लगभग मध्य में आ जाता है। दिस इज अराउंड 1100 या 1200 स्क्वायर किलोमीटर एरिया। और विंध्यन रेंज आपको पता है, ठीक है, यहाँ पे विंध्यास, विंध्यास पता है ना, मध्य प्रदेश से निकलते हैं, तो उसकी सदर्न एज की तरफ ये पर्टिकुलर एरिया, यहां पर भी इस नेशनल पार्क को भी चीता की पॉपुलेशन के लिए आइडेंटिफाई किया गया था। लेकिन हम अभी कूनो पालपुर नेशनल पार्क में जा रहे हैं, ठीक है, Kuno Palpur area, Kuno national park particularly, ये काठियावाड़ गिर ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट का पार्ट बनता है और ये इन सब में से इसका एरिया सबसे कम है, अराउंड 344 स्क्वायर किलोमीटर। तो अभी फिलहाल हमने डिसाइड किया है कि यहां पर हम चीतास को इंट्रोड्यूस करके ऑब्जर्व करेंगे कि whether they are able to survive the conditions और not. But as it is turning out, cheetahs को सर्वाइव करने में दिक्कत आ रही है, या फिर ये भी एक कंसर्न जारी किया जा रहा है कि जो चीतास यहाँ पे आ रहे हैं, नामीबिया ने बीमार चीते भेज दिए इंडिया में, ठीक है। जो रेयर किडनी डिसऑर्डर होता है वो जन्म के टाइम पर पता लग जाता है, जन्म से होता है। तो जो फीमेल चीता अभी रिसेंटली डाई की, तो इसका मतलब नामीबिया ने हमें ठीक चीता नहीं, सर्वाइव करने वाले चीते मिल ही नहीं रहे, ठीक है। अब इसमें ये जो प्रोजेक्ट है, राइट, इस प्रोजेक्ट में जो सबसे खास बात है वो आपको ये पता होनी चाहिए। देखो बेसिक्स तो आपको पता लग ही गए हैं कि साउथ अफ्रीका नामीबिया से चीता आ रहा है, राइट। आ, हम ट्वेल्व चीतास मंगा रहे हैं, राइट। इसके बाद कूनो नेशनल पार्क को चूज किया गया है, एट ऑलरेडी इंट्रोड्यूस हो गए थे, अब और मंगाए जा रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि चीतास की अगर हम अगर हम चीतास की ट्रांस कॉन्टिनेंटल ट्रांसफर की बात करें तो दुनिया में पहली बार ऐसा हो रहा है कि एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट में चीतास को ट्रांसफर किया जा रहा है, कि ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट से एशिया में आ रहे हैं एंड एशिया में भी इंडिया में पर्टिकुलरली आ रहे हैं, ठीक है। तो this is the most important fact related to this project, related to this agreement, ठीक है। तो ये सबसे स्टैटिक फैक्ट्स हैं। Now what you people need to know is about IUCN status and other certain things, ठीक है। चीतास के बारे में कुछ और इंपॉर्टेंट बातें आपको पता लगनी चाहिए, जिसमें से सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे क्रूशियल बात जो है वो ये है कि चीतास की अगर हम बात करें, ये one of the oldest बिग कैट स्पीशीज हैं, ठीक है। बिग कैट्स कौन से हैं? लायन, टाइगर, लेपर्ड, चीतास। तो इसमें एवोल्यूशन में अगर हमको देखें तो इनके एंसेस्टर्स जो थे इनको हम ट्रेस बैक कर सकते हैं more than five million years ago. उस टाइम पर मायोसीन एरा चल रहा था। ये epoch, era, Miocene, Pleistocene, Jurassic era, etcetera etcetera, ये सारी चीजें आपकी एनसीईआरटी में दे रखी हैं in fundamentals of physical geography, और उसके शायद पहले या दूसरे चैप्टर में ही ये गिवन है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, ठीक है, specially those who are appearing for 2023 exam, कि एक बार उस पर्टिकुलर टेबल को झलक जरूर उसकी मार लेना, ठीक है। आपको बस एक बार पता लग जाए कि ऑर्डर क्या था, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर भी अगर एराज और इपॉक्स का पता होगा उससे भी कई क्वेश्चंस आपके सॉल्व हो सकते हैं। और उसी की रेफरेंस लेते हुए मैं आपको बता रहा हूं कि एक मायोसीन एरा आया था, इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स थे, इस एरा से रिलेटेड ये इनका जो चीता के जो एंसेस्टर्स हैं इस एरा में मौजूद थे, तो काफी देर से ये हमारे साथ उपस्थित हैं, ठीक है। फास्टेस्ट, दुनिया का सबसे फास्टेस्ट लैंड मैमल चीता है। बहुत से लोग चीता और लेपर्ड में कंफ्यूज हो जाते हैं, तो ये याद रखना कि cheetah is the fastest land mammal, ठीक है, it is the fastest land mammal, और एशिया अफ्रीका में इसके प्राइमरी इसके हैबिटेट्स रहे हैं, ठीक है। तो मोस्ट प्रिडोमिनेंटली इसकी टू स्पीशीज हैं, Asiatic cheetah and African cheetah. सबसे पहले तो इनके साइंटिफिक नेम, एशियाटिक चीता को कहते हैं एसिनोनिक्स जुबैटस विनाटिकस, ठीक है, किसी हैरी पॉटर मूवी के जादुई मंत्र की तरह चल लगता है, ठीक है, कि एसिनोनिक्स जुबैटस विनाटिकस, ठीक है, this is the scientific name of Asiatic cheetah. African cheetah जो है वो थोड़ा सा आसान है, उसमें ये विनाटिकस हट जाता है और जो बचा Acinonyx jubatus, this is African cheetah, उसका साइंटिफिक नेम। यूपीएससी में तो जनरली आजकल ऐसे सवाल पूछने आ, इन्होंने छोड़ दिए हैं, बट स्टेट सिविल्स में अभी भी साइंटिफिक नेम्स पूछ लेते हैं। और इसमें देखो एनिमल्स तो बहुत सारे हैं, किन किन का साइंटिफिक नेम याद रखोगे, और आपको ये याद रखना है कि ये जूलॉजी का पेपर नहीं है, ये सिविल सर्विसेज का पेपर है। तो सिविल सर्विसेज में ही एक्सपेक्ट किया जाता है कि you are aware about the environmental happenings going on around you. और यूपीएससी में क्योंकि फॉरेस्ट सर्विस का पेपर साथ होता है तो एनवायरमेंट बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट बनता है, ठीक है। तो ये याद रख लोगे तो ठीक है, मतलब फायदा ही होगा, ठीक है, अगर नहीं याद रहता तो क्या ही कर सकते हैं, ठीक है। अब इसमें इन दोनों में डिफरेंस है, एशियाटिक और अफ्रीकन चीता में फर्क होता है। आप मुझे एक चीज बताइए, सिर्फ कॉमन सेंस यूज करते हैं, आपको क्या लगता है थोड़ा सा यार, वैसे आई एम नॉट, अब ना यार पता है कि मेरी बात को ना मैं कुछ बोलता हूँ उसको ना उसका मीनिंग कुछ और निकाल लेते हैं कई बार लोग। कॉमन सेंस से बताओ, अफ्रीकन चीता और एशियाटिक चीता में से ज्यादा गोरा कौन होगा? And I am not racist, पहले ही बता दूं, ये आपको याद करने का तरीका और कॉमन सेंस कैसे हम अप्लाई कर सकते हैं ऑब्वियस चीजों को निकालने के लिए, ठीक है, तो वो आइडेंटिफाई करते हैं। तो कौन गोरा होगा? एशियाटिक गोरा होगा, ठीक है। जिसका मतलब क्या है कि जो अफ्रीकन चीता है उसकी स्किन जो है थोड़ी सी डार्क होगी, गोल्डन होगी हल्की सी, ठीक है, थोड़ी ब्राउनिश होगी, गोल्डन होगी, राइट। अब अफ्रीकन चीता और एशियाटिक चीता में से आ, ज्यादा थिक स्किन भी किसकी होगी, ठीक है, ज्यादा थिक स्किन, खाल ज्यादा थिक किसकी होगी, थिक स्किन अफ्रीकन की होगी, ठीक है। ये कॉमन सेंस, ये समझ जाओ अब अब I don't want to sound racist racist but ये समझ जाना, ठीक है। तो ज्यादा थिकर स्किन जो है वो अफ्रीकन चीता की है as compare to Asiatic cheetah, ठीक है। अब ज्यादा फर किसके होंगे, ठीक है, रसल पीटर के जोक याद आ रहे हैं, Indians we are hairy, we are Asians, ठीक है, हमें कोई मानता नहीं है, we are Asians, South Asians, ठीक है, तो we are hairy people, right. तो हमारे एनिमल्स में भी वो कैरेक्टरिस्टिक्स दिखता है। आर ये जो एशियाटिक चीता है ना, इसके पास इसका ज्यादा फर है, इसका फर ज्यादा होता है, इनकी जो कोट है, इनका कोट थिक होता है, स्किन थिक होती है इनकी, फर हमारे ज्यादा है एशियाटिक के, ठीक है, एशियाटिक चीता के फर ज्यादा हैं, ठीक है। ये देखो कॉमन सेंस के साथ जब भी हम कोई ऐसी टेक्निकल चीज लिंक करते हैं ना, तो वो याद करनी काफी आसान हो जाती है, ठीक है। तो ये फायदा रहता है, इसलिए मैं आपको लिंक करवा रहा हूँ, ठीक है। I hope इसमें आप अब मेरे को यार वो ना कह देना कि ज्यादा काला ये, इसको गोरा काला बोली जा रहे हो, ऐसा नहीं है यार, सीधी सी बात है। अफ्रीका का चीता है डार्क होगा, ठीक है, एशिया का है ये गोरा होगा, ठीक है, और है भी, मैं शक्लें भी दिखा दूंगा, ये वाले एशिया के हैं, ये अफ्रीका का है, ठीक है। अब जो एशियाटिक चीता से रिलेटेड जरूरी बात है वो ये है कि इसमें ना ये सिर्फ ईरान में मिलता है, अब इंडिया से एक्सटिंक्ट हो चुका है, 1952 में हो गया था, ठीक है, इंडिया में 1952 में एक्सटिंक्ट हो गया था, राइट। इसलिए ये सिर्फ ईरान में अब मिलता है, और ईरान में भी बहुत खतरनाक सिचुएशन है, सिर्फ 100 इंडिविजुअल रह चुके हैं यहाँ पे, ठीक है। आईयूसीएन का जो स्टेटस है, ऑब्वियस सी बात है एशियाटिक चीता के क्या होगा, क्रिटिकली एंडेंजर्ड, और अगर इनको भी ना बचाया गया तो ये एक्सटिंक्ट हो जाएंगे, एक्सटिंक्ट इन वाइल्ड। साइट्स में ऑब्वियसली इसको अपेंडिक्स वन में डालने की जरूरत है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में शेड्यूल टू में इसको डाला जाता है, ठीक है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल टू में इसको डाला जाता है, राइट। अब यहां पे अफ्रीकन चीता की अगर बात करें, इसके जो मोस्ट प्रोमिनेंट और मोस्ट कॉमन जो फीचर्स हैं वो हमने बता दिए। इसके साथ साथ इसके जो स्पॉट्स हैं और लाइंस हैं ये ज्यादा प्रोमिनेंट हैं as compare to Asiatic cheetah, ठीक है, स्पॉट्स ज्यादा प्रोमिनेंट होते हैं इसके। पूरे के पूरे अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में बहुत वास्ट नंबर्स में ये मिल जाता है, इसलिए हम नामीबिया से यहां ला रहे हैं। ईरान का क्यों नहीं ला रहे? पहले बेचारा एक्सटिंक्ट होने वाला है, वो पहले ही एक्सटिंक्ट होने वाला है, है ना, तो वहां से हम नहीं लेके आ रहे, अफ्रीका से, नामीबिया से लेके आ रहे हैं। अब आईयूसीएन स्टेटस की बात करें तो अफ्रीकन चीता रिलेटिवली सेफ है, ठीक है, तो वल्नरेबल है, ठीक है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड ना होकर वल्नरेबल है। साइट्स के अपेंडिक्स वन में और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के शेड्यूल वन में। आपको अब एक होमवर्क देता हूं, ये आपने सर्च करना है और जब इनके नोट्स बनाओगे, देखो न्यूज़पेपर दोबारा रीड करने से कोई खास उतना फायदा होगा नहीं, ठीक है, यहाँ पे ऑलरेडी हम इंफॉर्मेशन को और काफी ब्रेकडाउन करके फॉरवर्ड बैकवर्ड लिंकेज बता देते हैं। न्यूज़पेपर जो आर्टिकल था उसमें तो ये सब भी नहीं बताया गया, ठीक है। तो यहाँ पे एक स्टेप आगे जा रहे हैं हम। अब आपका होमवर्क है, ठीक है, योर होमवर्क इज कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अगर किसी एनिमल को शेड्यूल वन में डालें और किसी एनिमल को शेड्यूल टू में डालें तो दोनों में डिफरेंस क्या होता है। व्हाट डज इट मीन कि एक एनिमल को हमने शेड्यूल वन में डाल दिया, उससे उसको किस लेवल की प्रोटेक्शन मिल रही है और शेड्यूल टू में उसको किस लेवल की प्रोटेक्शन मिल रही है। तो बेसिकली डब्ल्यूपीए के शेड्यूल वन और शेड्यूल टू के डिफरेंस को आपने आइडेंटिफाई करना है, ठीक है, ठीक है, समझ गए, ठीक है। तो बेसिकली दोनों के शेड्यूल को आपने एक बार ये डिस्कस करना है, ठीक है। चलो अब इंटरनेशनल कन्वेंशंस के ऊपर आ जाते हैं। इंटरनेशनल कन्वेंशन नहीं है यार, ये ना टाइटल गलत दिया गया, दिस इज अ रेजिडुअल, ठीक है। कूनो नेशनल पार्क के बारे में थोड़ी सी बातें। कूनो नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में है, टूरिस्ट अट्रैक्शन है। चीते के साथ साथ चीतल, सांबर, नीलगाय, वाइल्ड पिग, चिंकारा और कुछ जंगली गाय ये भी मिल जाती है यहाँ पे, ठीक है। करंटली इसमें कूनो नेशनल पार्क में लेपर्ड और एक स्ट्राइप्ड हाइना होती है, ये इकलौते लार्ज कार्निवोर है। इसमें लायन नहीं है, टाइगर नहीं है। एक टाइगर था पर उस इकलौते टाइगर को रणथंभौर भेज दिया गया कि तू अपने साथियों के साथ वहां पर रहे, ठीक है। अब हमने स्टार्टिंग में जो बात की थी चीता और लेपर्ड, ठीक है, चीते की इतनी बात हो रही है तो आपको नहीं लगता यूपीएससी लेपर्ड के बारे में भी आपसे बात पूछ सकती है, या आपको कंफ्यूज करने के लिए आपसे पूछ सकती है कि चीते की कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स बताइए और वो फीचर्स दे रखे हैं लेपर्ड के। तो अगर लेपर्ड और चीते के कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स या इनके डिस्टिंग्विशिंग फीचर्स हमें पता होंगे तो काम आसान हो जाएगा। क्या पता ऐसा क्वेश्चन हम सॉल्व कर पाए। तो करने कि छोड़ें, पीडीएफ से भी हटा दूंगा ये, ठीक है। बताओ क्या लेपर्ड और चीता के कैरेक्टरिस्टिक या डिस्टिंग्विशिंग फीचर्स हमें करने चाहिए? करने चाहिए, ठीक है। आप नहीं भी बोलोगे मैं तब भी करवाऊंगा, ठीक है। और आपका एक और होमवर्क है, देखो जो 2024 को ट्राई कर रहे हैं वो इस इतना टाइम अफोर्ड कर सकते हैं, तेईस वालों को तो मैं रिकमेंड नहीं करूंगा। चौबीस वालों आप क्या करना, ये जितने एनिमल्स हैं ना, एक बार इनको गूगल सर्च करके ना इनकी इमेजेस देख लेना। एनवायरनमेंट में बहुत से बच्चों को दिक्कत ये आती है कि कई बार वो चीज़ें याद नहीं रख पाते। तो एनवायरनमेंट एक ऐसा सब्जेक्ट है जहाँ पे स्पीशीज को या बायोडाइवर्सिटी को अगर याद रखना है या रिलेट करना है तो गूगल करके उसकी अगर इमेज देख लोगे तो वो जानवर दिमाग में छप जाता है, ठीक है। तो अब पिक्चर स्पीक्स थाउजेंड वर्ड्स, तो वो इमेजेस जब दिमाग में आ जाती हैं तो एग्जाम में रिकॉल करना, उसको रेप्लिकेट करना आसान हो जाता है, ठीक है। तो चलो, this is cheetah, this is leopard. Leopard की शक्ल देखो, ये आपको ऐसा नहीं लग रहा कि जैसे टाइगर ने कपड़े चेंज कर लिए हों, ठीक है। देखो टाइगर ने लेपर्ड प्रिंट वाली जैकेट पहन ली, ऐसा नहीं लग रहा? देखो इसकी शक्ल, लेपर्ड और चीते में फर्क देख रहे हैं हम। इसकी जो बॉडी है, इसकी शक्ल ऐसा लग रहा है जैसे टाइगर ने लेपर्ड के कपड़े पहन लियो, राइट। तो इसके जो ऑब्वियसली फिर लेपर्ड जो है, जनरली जो चीता है थोड़ी सी स्लिम बॉडी होती है उसकी, स्ट्रीमलाइंड बॉडी होती है। यही स्ट्रीमलाइंड बॉडी उसको तेज भागने में मदद करती है। जबकि जो लेपर्ड है, ये आप ऐसे समझ लो कि टाइगर ने कपड़े चेंज कर लिए तो इसकी बॉडी थोड़ी सी मतलब काफी स्टॉकी का मतलब काफी सारी चर्बी थोड़ी सी इकट्ठी है और मस्कुलर बिल्ट है, ठीक है, थोड़ा सा बड़ा है देखने में। ये काफी पतला स्लिम एंड स्मार्ट थोड़ा सा दिखता है, राइट। दूसरा, इनकी पूंछ में भी फर्क होता है। पूंछ में क्या फर्क है, जो चीते की पूंछ है ये फ्लैट रडर लाइक के, कभी बोटिंग करने गए हो ना, उसका रडर देखा होगा जिससे बोट को चेंज करते हैं डायरेक्शन, ठीक है, तो फ्लैट रडर जैसी टेल है इसकी और टेल पे भी क्लियर ब्लैक स्पॉट्स दिखते हैं, ठीक है, टेल और इवन पूरी बॉडी पे, ठीक है। यहाँ पे देखो जितनी बॉडी इनकी दिख रही है, यहाँ पे जो चीता है इसके क्लियर ब्लैक स्पॉट्स हैं प्रॉपर, ठीक है, प्रॉपर ब्लैक स्पॉट्स हैं। जबकि लेपर्ड पे अगर हम आए तो इसकी टेल थोड़ी सी कर्व्ड होती है। लेपर्ड की टेल टेल जो है वो कर्व्ड है और गोल है, ठीक है। इसकी टेल थोड़ी सी पतली हल्की सी फ्लैट है और इसके स्पॉट्स जो हैं, ये देखो बिल्ली का पंजा नहीं होता जैसे, बिल्ली के पंजे की तरह इसके स्पॉट्स दिख रहे हैं, they are not clear black spots, तो ये फर्क है, ठीक है, दोनों के स्पॉट्स में भी फर्क है, राइट। क्लॉज की अगर मैं बात करूं, इसमें भी डिफरेंस आता है। ये जो क्लॉज हैं चीता के, ठीक है, आपने टॉम एंड जेरी देखा होगा, ठीक है, टॉम एंड जेरी देखा होगा, तो उसमें वो टॉम कभी कभी क्या करता है, अपने ऐसे पंजे निकालता है, ठीक है। इवन कार्टून में भी देखा होगा कि बिल्ली जो ऐसे पंजे निकाल सकती है, लेकिन लेपर्ड में नहीं, चीते में, चीते में इसके जो क्लॉज हैं वो ऐसे अंदर या बाहर नहीं होते, ठीक है, जनरली वो बाहर ही रहते हैं, राइट। इससे क्या होता है कि इसको जमीन के ऊपर एक अच्छी ग्रिप मिलती है। तो आप ये समझ लो कि जहां पे इसने लेपर्ड प्रिंट के कपड़े चेंज करके पहन लिए थे, जो चीता है वो स्पाइक्स वाले शूज पहनता है, चीता स्पाइक्स वाले शूज पहन के रखता है, इसलिए इसके क्लॉज रिट्रैक्ट नहीं होते और इन्हीं स्पाइक्स वाले शूज की वजह से मिल्खा सिंह की तरह ये तेज भाग जाता है, ठीक है। तो ये फर्क है, राइट। इसके क्लॉज जो हैं वो रिट्रैक्ट हो सकते हैं, तो वो क्लॉज या पाव ये इसके ऊपर है कि उसने जो उसकी यूटिलिटी है उस हिसाब से करेगा, ठीक है। डिफरेंस हो गया क्लियर। सवाल अब करते हैं, क्वेश्चन, ठीक है, सवाल करते हैं। चलो फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं। टू एनिमल्स, इनका नाम है उदय और साशा, ठीक है, two animals named Uday and Sasha. They were often seen in news and they were brought from Namibia to rehabilitate in Kuno National Park. Identify, ठीक है, ये स्टेटमेंट्स दे रखी हैं, बताओ स्टेटमेंट कि उदय एंड साशा ये कौन है, टाइगर्स हैं, और Kuno National Park in Assam they can support tiger population.
ठीक है, हमने डिस्कशन की इतनी टेक्निकल क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर रहे होगे कि सर आईयूसीएन स्टेटस के ऊपर डालेंगे, ये क्या साशा डाल दी बीच में, ठीक है यार, ऐसा भी आ जाता है। अगर डॉली शीप के ऊपर सवाल बन सकता है, साशा के ऊपर क्यों नहीं बन सकता? ठीक है, साशा एंड उदय पर भी सवाल बन सकता है। देखो सबसे पहले तो यार इसमें यह देखना था कि इनकरेक्ट स्टेटमेंट पूछी गई है, यहीं यहीं से जो सी एंड डी का टेबल टेनिस चल रहा है वो इनकरेक्ट से पूछा, इनकरेक्ट की वजह से हो रहा है, आपने देखा नहीं, ठीक है, तो इसको जरूर हमेशा देख लेना। दूसरी चीज, उदय एंड साशा ही वो टाइगर्स हैं जिनके बारे में मैं बात कर रहा था। उदय के साथ क्या हुआ, ये मेल टाइगर नहीं चीते हैं, उदय मेल चीता है, इसके कार्डियो पल्मोनरी इशू आ गया तो ही डाइड। साशा के केस में इसको कॉन्ट्रैक्टेड किडनी डिसऑर्डर था, तो renal failure, renal failure, renal word जो होता है ना, ठीक है, रीनल, ठीक है, आपने सुना होगा renal artery, renal vein, right, तो ये जो रीनल वर्ड है ये किडनीज के साथ रिलेटेड है, ठीक है। रेनोलॉजी मेरे ख्याल से मेडिकल साइंस की एक ब्रांच भी होती है renology, even that is related with kidneys, ठीक है, तो इसका किडनी फेलियर की वजह से शी डाइड, राइट। तो न्यूज में थे कूनो नेशनल पार्क, नामीबिया से आए, तो ये टाइगर हो ही नहीं सकते, ये चीते ही हैं, ठीक है। और कूनो नेशनल पार्क असम में नहीं है, ये कहाँ पे है, राजस्थान में नहीं, मध्य प्रदेश में। ये स्टार्टिंग में मैंने पूछ लिया था, दोनों ही गलत हैं, गलत ही पूछे, सी आंसर बनेगा। ये करो, identify the correct in context of Asiatic cheetah, ऐसा सवाल बन सकता है यार, ये मैं चीतास के ऊपर ना I am expecting a question in the upcoming prelims, ठीक है। और इनकरेक्ट पूछे थे पिछले क्वेश्चन में हिमांशु, हिमांशु इंडिया में क्योंकि 1952 में चीता एक्सटिंक्ट हो गए थे तो उनको दोबारा से रिपॉपुलेट करने के लिए हम नामीबिया से लेके आ रहे हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट के लिए they are larger in size than African cheetahs, Asiatic cheetah, ठीक है, ये हम कॉमन सेंस से भी बता सकते हैं कि ये तो आंसर नहीं होना चाहिए। They are found only in Iran, हाँ एशियाटिक चीता वहीं मिलते हैं। Cheetahs got extinct from India in 1952, Himanshu आपका आंसर कि हम नामीबिया से लेके आ ही क्यों रहे हैं, बात तो सही है, ला ही क्यों रहे हो, क्यों पंगा ले रहे हो अगर वो जी ही नहीं पा रहे तो, ठीक है, तो इसलिए लेके आ रहे हैं क्योंकि एक्सटिंक्ट हो गए थे। टू एंड थ्री करेक्ट है, option B will be the correct answer, ठीक है। चलो इसके बाद Indian Express का अगला आर्टिकल, ठीक है, ये आर्टिकल जो है ना ये भी एक इंफॉर्मेशन है, ऐसी इंफॉर्मेशन पर भी क्वेश्चन बन सकता है, तो थोड़ी सी हमें अवेयरनेस होनी चाहिए, ठीक है। गजपति रूलर्स के ऊपर सवाल आया था एक बार, पिछले साल ही आया था आई थिंक, हाँ पिछले साल ही गजपति रूलर्स पर प्रीलिम्स में सवाल आ गया था, एक स्टेटमेंट में गजपति रूलर्स का वर्णन हो रखा था, ठीक है। तो ये वाला रेलवे स्टेशन जिसकी मैं बात कर रहा हूं ये गजपति रूलर्स, गजपति डायनेस्टी के साथ एसोसिएटेड है। और गजपति रूलर्स यहां से हमें क्या पता लग रहा है, ये ईस्ट इंडिया में किसी टाइम पर राज करते थे, ठीक है। बाकी कहानी तो इनके बारे में मिडीवल इंडिया में थोड़ा सा इनका रेफरेंस आता है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट डायनेस्टी तो नहीं है, लेकिन थोड़ा बहुत इनके बारे में पता होना चाहिए। अब क्योंकि ये स्टेशन न्यूज़ में आ गया, इस न्यूज़ की वजह से गजपति डायनेस्टी भी न्यूज़ में आ गई, तो फिर थोड़ा सा फॉरवर्ड बैकवर्ड लिंकेज करना ज़रूरी बन जाता है। लेकिन क्योंकि उसके लिए थोड़ा सा रिसर्च करना पड़ेगा, तो दैट इज वाई वो रिसर्च और उसमें एक्सट्रैक्टेड इंपॉर्टेंट डाटा जो निकलता है वो मंथली कंपाइलेशन में जाता है, ठीक है। सो बिकॉज ऑफ दैट, ठीक है, because of that monthly compilation is equally important. चलो कमिंग है, अभी रेलवे मिनिस्ट्री ने कहा है कि वहाँ उड़ीसा में पारलेखेमुंडी स्टेशन है, ठीक है, इसको रीडेवलप करना है तो थोड़ा सा स्ट्रक्चर तोड़ना पड़ेगा। लेकिन Indian National Trust for Art and Culture Heritage, ठीक है, आर्ट एंड कल्चरल हेरिटेज, इसको इंटैक क्लब भी कहते हैं, इंटैक भी कहा जाता है। इसने एक ऑब्जेक्शन रेज की है कि ऐसा मत करो, ठीक है, क्योंकि ये स्टेशन 1899 में बना था उस टाइम के शाही परिवार द्वारा, और ये चाहते हैं कि इसको एक हेरिटेज टैग दे के इसको प्रिजर्व किया जाए अपनी ओरिजिनल कंडीशन में। हाँ, आसपास थोड़ा सा आप रीडेवलपमेंट करना चाहते हैं एरिया को, वो कर दीजिए। अब इस स्टेशन की अगर हिस्ट्री की मैं बात करूं, ठीक है, तो बहुत पुराने समय की बात है, नाइनटीन सेंचुरी, लेट नाइनटीन सेंचुरी की बात चल रही है। 1899 के साल में हम चलते हैं, ठीक है, लेट एटीन लेट नाइनटीन सेंचुरी, 1880s के साल में चलते हैं। तो वहां पर पार्ले की मेदी नाम का एक जगह थी, ठीक है, पार्ले के मेदी नाम की एक जगह थी, वहां के जो राजा थे, अब पार्ली के मेदी को पारलखा मुंडी कहा जाता है, ठीक है। इन राजा ने, राजा कौन थे? गौरचंद्र गजपति नारायण देव, ये राजा थे, गजपति डायनेस्टी के वंशज थे ये। इन्होंने डिसाइड किया कि इनकी जो कैपिटल है, ये पारलेखेमुंडी कैपिटल जो है, इसको नौपाड़ के साथ कनेक्ट करेंगे। नौपाड़ आंध्र प्रदेश में मौजूद था और आंध्र प्रदेश में मौजूद ये नौपाड़, ये ब्रिटिश इंडियन रेलवे के नेटवर्क के साथ कनेक्टेड था। तो अपनी कैपिटल को नौपाड़ के साथ जोड़कर ये ब्रिटिश रेलवे नेटवर्क के साथ भी कनेक्टिविटी अपनी बनाना चाहते थे। कॉन्सिक्वेंटली इन्होंने एक लाइट रेलवे का प्लान प्रपोज किया। ब्रिटिशर्स ने 1898 में गो अहेड दे दिया, जिसके बाद शाही परिवार ने डिसाइड किया कि 39 किलोमीटर का ये एक ट्रैक एस्टैब्लिश करेंगे और इस पर कुल लागत 7 लाख रुपए की आई, ठीक है। और ये शाही परिवार ने अपने पर्सनल वो जो शाही खजाना होता है ना, उसमें से ये पैसे खर्चे, ठीक है। तो वहां से कुल लागत 7 लाख रुपए खर्च करके इन्होंने ये रेलवे लाइन को बनाया। अब आपकी इंफॉर्मेशन के लिए थोड़ी सी additional information, that is what we do in this series. Parlakhemundi Gajapati rulers की किसी टाइम पर कैपिटल थी, लेकिन हमेशा नहीं थी, इससे पहले भी एक कैपिटल हुआ करती थी, ठीक है। तो इसमें आपको मैं बता दूं कि किसी टाइम पर, राइट, आ, इनकी कैपिटल पाटपट्टनम हुआ करती थी, जो कि आज की डेट के आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। पाटपट्टनम से ये कैपिटल आगे जाकर चेंज कर दी गई टू पालखेमुंडी, और ये शिफ्ट जो था 1740 से 1751 में ये शिफ्ट आया था, ठीक है, इट वाज चेंज्ड।
ठीक है, तो ऐसा भी सवाल बन सकता है कि हाँ वो कैपिटल है, पारलाखेमुंडी कैपिटल गजपति रूलर्स की कैपिटल थी, हमेशा से थी? नहीं, historically Patapatnam was the capital. तो बेसिकली इनका जो एरिया था गजपति रूलर्स का, ये ओडिशा के साथ साथ कुछ हिस्सा सीमांध्रा रीजन का, जो आंध्र प्रदेश के सीमांध्रा एरिया के कुछ पार्ट्स हैं, वहां पर भी इनकी डायनेस्टी एक्सटेंड करती थी। ठीक है, so we have Padmalochan Malik from Odisha. ठीक है, इनको इन जगहों के बारे में काफी कुछ पता होगा। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। चलो कमिंग here, इंटैक के बारे में पढ़ते हैं। What is INTACH now? INTACH जो है ये 1984 में स्टैब्लिश की गई थी। ये एक सोसाइटी है, ठीक है, ये एक सोसाइटी है, इसको सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 के हिसाब से स्टैब्लिश किया था, न्यू दिल्ली में बनी थी और इसका ऑब्जेक्टिव था कि हमारा जो हेरिटेज अवेयरनेस और कंजर्वेशन है इसको प्रमोट करें, इसके इसके सही डायरेक्शन में काम करें। ठीक है, तो पिछले कई सालों में जब से स्टैब्लिश हुई है 1984 में, तो लगभग 30 साल इसको हो चुके हैं। 30 साल में इसने कई सारे कंजर्वेशन और प्रिजर्वेशन के जो प्रोजेक्ट्स हैं वो अंडरटेक किए। ठीक है, इसी तरह से जैसे रेलवे मिनिस्ट्री को यहाँ पे बोल रहे हैं, आगे पीछे भी ये रेलवे मिनिस्ट्री को, रेलवे मिनिस्ट्री या दूसरी मिनिस्ट्रीज को चिट्ठियां लिखते थे, पिटिशंस लिखते थे, जिससे कि वो प्रिजर्व करते रहे हमारे हेरिटेज को। ठीक है, तो ये नेचुरल और बिल्ट हेरिटेज के साथ साथ ये याद रखना, ये इनटैंजिबल हेरिटेज के लिए भी काम करते हैं। जनरली हमें लगता है ये देखकर कि इंटैक जैसी सोसाइटी हो सकता है कि सिर्फ उसी हेरिटेज को प्रिजर्व करने की बात करे which is physical in nature, which can be touched, which can be seen, लेकिन ये इंटेंजिबल हेरिटेज को भी प्रिजर्व करते हैं। मान लो कोई रेयर संगीत की कोई मेथडोलॉजी है, उसको प्रिजर्व करने में भी इंटैक काम करेगी। कोई भाषा है, कोई स्क्रिप्ट है, कोई ट्राइबल स्क्रिप्ट है, कोई ट्राइबल मेथड है, that is intangible heritage, even उसको भी प्रिजर्व करने में इंटैक अपना काम करती है। आप में से कई लोगों के स्कूल में भी पक्का इंटैक क्लब होगा, मेरे स्कूल में था, I was the cultural secretary there, ठीक है, डीएवी अमृतसर, राइट। तो उसमें अब याद करूँ ना तो ऐसे ही करते रहते थे कुछ ना कुछ, बट हाँ सिग्निफिकेंस होती है यार ऐसी चीजें भी। मतलब आप कभी इंटरव्यू में जाओ ना और ये प्रेजेंट करो, उस टाइम पे तो हम इतना ज़्यादा कुछ हो जाते थे सेंटी, बाद में हम कुछ ज़्यादा नॉन सीरियस हो जाते थे। अब लगता है कि नहीं, हेरिटेज है तो प्रिजर्व होना चाहिए। ठीक है, कुछ ना कुछ एक्टिविटीज़ के जरिए एनुअल फंक्शन में वगैरह वगैरह, राइट, डीसी ऑफिस में कभी चले गए, वो सब काम होते थे। ठीक है, तो इंटैक क्लब के बारे में आपने सुना होगा। ठीक है, सो क्योंकि ये इंटेंजिबल टेंजिबल दोनों के साथ रिलेटेड है, तो ये इसकी बहुत सारी डिविजन्स हैं जिससे अपना काम करती है। और इसके हेडक्वार्टर्स कहाँ पे हैं, कहाँ पे होने चाहिए हेडक्वार्टर्स? दिल्ली में। Headquarters are in Delhi. Question ऐसा आ सकता है।
ठीक है, क्वेश्चन इस तरीके का आ सकता है। Identify the correct statements in context of Indian National Trust for Art and Cultural Heritage. ठीक है, पहली स्टेटमेंट कह रही है कि it was established as statutory body under Ministry of Culture. सही है कि गलत है? गलत। ठीक है, दिस इज गलत। स्टैट्यूटरी बॉडी की तरह इसको एस्टैब्लिश नहीं किया गया, सोसाइटी की तरह एस्टैब्लिश किया गया था। ठीक है, second statement is saying it can receive foreign contributions as per the provisions of Foreign Contribution and Regulations Act. Society है, ठीक है, और इसका नाम जो है Indian National Trust for Art and Culture है। ट्रस्ट क्या करता है? पैसे किसी के बिहाफ पे संभाल के रखता है, तो ये ट्रू है। Second statement is true, it can receive. ठीक है, इनफैक्ट एफसीआरए गाइडलाइंस के अंडर मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स से इसको मिल रखा है licence to get the donations, foreign donations. ठीक है, this is true. Second statement is absolutely true. Answer will be B option. ठीक है, सो खुशी, सारे लोग डी बोल रहे हैं। ठीक है, अब याद रख लो, इस स्टेटमेंट के जरिए इस क्वेश्चन को जोड़ दो अपनी नॉलेज में। एक और क्वेश्चन करते हैं, इसमें बताओ इसमें से कौन सा करेक्ट है। ठीक है, पिछले क्वेश्चन में सेकंड स्टेटमेंट अब समझ लेना, एफसीआरए के अंडर ये ले सकते हैं और होम मिनिस्ट्री ने इसको दे रखा है licence under relevant provision of FCRA. Correct statement बतानी है। पहली स्टेटमेंट कि it was established as society, ये ट्रू है। Only deals with preservation of tangible culture heritage, ये फॉल्स है। सिर्फ टेंजिबल कल्चरल हेरिटेज के साथ नहीं, इनटेंजिबल के साथ भी डील करता है ये। ठीक है, तो इसका आंसर ए बन गया। अगली इंफॉर्मेशन पे जाने से पहले दोस्तों फटाफट यहां पे आपको एक इंफॉर्मेशन देनी है इंपॉर्टेंट, ताकि आप इंफॉर्म्ड डिसीजन ले सकें। देखो दोस्तों, आप में से बहुत से लोग यूपीएससी की तैयारी में न्यू हैं, you are excited, you want to do good, but इसमें दिक्कत ये आती है कि आपको पता नहीं है कि आप जो कर रहे हैं क्या उसकी रेलिवेंस है। ढेर सारी कंफ्यूजन आती हैं। आंसर राइटिंग करते हैं, अब हमें तो लग रहा होता है कि हम तो आंसर बहुत सही लग रहे हैं। ठीक है, जिन बच्चों ने मेरी आंसर राइटिंग वाली वर्कशॉप अभी रिसेंटली पिछले हफ्ते अटेंड की, दे कैन टेल कि आंसर राइटिंग से रिलेटेड कई ऐसी चीजें होती हैं जो हमें नॉर्मली नहीं पता होती। We are generally in the hangover of school and college. तो ऐसे में जहां पर एक ऐसा exam where your answer writing skill is going to decide your rank, your service, your entire future, तो उस केस में ऐसी चीज को हम लाइटली नहीं ले सकते। So for that we have a P2I batch. Early risers के लिए बहुत अच्छा बैच है, जिनको सुबह जल्दी उठना पसंद है मेरी तरह, ठीक है, उनके लिए बहुत अच्छा बैच है। तो इसमें फैकल्टी स्टूडेंट्स दोनों इतने फ्रेश होते हैं कि दिन की शुरुआत में ही लगभग दो से ढाई घंटे की क्लास होती है, तो दिन की शुरुआत में ही दो ढाई घंटे देने के बाद आपको पूरी सिक्योरिटी हो जाती है, एश्योरेंस मिल जाती है कि दिन में मैंने कुछ तो देखो कर लिया। अब दिन जब आठ बजे की क्लासेस होती हैं, दस साढ़े दस तक खत्म हो जाती हैं, तब जहां पर पूरी दुनिया अभी नाश्ते के लिए कुछ जुगाड़ कर रही होगी, आपने अपना एक कंपोनेंट पूरा कर लिया, आपके पास एक कॉन्फिडेंस आ गया कि मैंने अपने दिन की शुरुआत अच्छी कर ली। उसके बाद पूरा दिन है उसको रिवाइज करने के लिए, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करने के लिए, खुद का कुछ सेल्फ स्टडी करने के लिए। तो this is a really good batch. And P two I आपको पता है प्रीलिम से लेकर इंटरव्यू हर स्टेज की तैयारी करवाता है। आपकी फाउंडेशन की, प्रीलिम से पहले यहाँ पे प्रीलिम्स का Crash Course मिलता है, फिजिकल बुक्स प्रोवाइड की जाती हैं आपके घर तक जो डिलीवर की जाती हैं, मेंस की भी तैयारी होती है, प्रीलिम्स और मेंस दोनों की टेस्ट सीरीज भी रहेगी, इंटरव्यू गाइडेंस भी रहेगी। एक और खास बात है कि मेंस में देखो थोड़ा सा पर्सनल अटेंशन जरूरी होता है, तो जो बच्चे प्रीलिम्स को क्लियर करेंगे 2024 के, उनको हमारे साथ दिल्ली एनसीआर में हमारी फैसिलिटी में रहकर फिजिकल इंटरेक्शन का मौका मिलेगा। और यहाँ पर आपका जो रहना होगा, ऐसा नहीं कि पंद्रह हज़ार का भाड़ा देना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। जितनी देर आप मेंस की तैयारी के लिए हमारे साथ रहेंगे, after your prelims, if you crack prelims, तो वहां पर फ्री ऑफ कॉस्ट आपका रहना, खाना पीना, wifi, reading room, everything will be free. The charges will be borne by Study IQ. ठीक है, अब इसी के साथ ना एक और बैच है। बहुत से लोगों को कंफ्यूजन होती है कि यार सर हम तो 2025 में देने लगे हैं पेपर या 26 में दे रहे हैं, तो क्या ये बैच हमारे लिए सही रहेगा? उस केस में दोस्तों देखो, लेने को आप ले सकते हो, थोड़ा फास्ट पेस रहेगी 2024 के बैच की। ठीक है, तो अगर आप वर्किंग हैं तो पहले तो मैं ये सजेशन दूंगा कि अपना टारगेट थोड़ा लंबा कर दो। ठीक है, अगर आप दिन में तीन या चार घंटे ही पढ़ाई को दे पाते हैं तो then instead of 2024 it will be better if you try for 2025। ठीक है, क्योंकि वो आप प्रेशर में आ जाएंगे, जॉब भी कर रहे हैं, जिम्मेदारियां भी होती हैं, उसके साथ ना मुश्किल हो सकता है। तो in that case 2025 batch is more suitable for you. ठीक है, बिल्कुल जेन्युइनली बता रहा हूं। इसमें ऐसा है कि हमारी पेस जो होगी, सारे फीचर्स सेम हैं, इसमें दो फीचर्स एडिशनल हैं, तीन है इनफैक्ट। पहला एडिशनल फीचर ये है कि इसके अंदर आपको 2024 का भी प्रीलिम्स का Crash Course मिलेगा, जिसका मतलब यह है कि अगर आपको 2024 के प्रीलिम्स के टाइम पर यह लगता है कि आप देना चाहते हैं तो उस Crash Course की हेल्प लेके आप 24 के प्रीलिम्स में भी बैठ सकते हैं। ठीक है, पहला एडिशनल फीचर ये है। दूसरा एडिशनल फीचर ये है कि इसमें हमारी जो फाउंडेशन की पेस है वो जनरली ऐसी रहती है कि जिसमें हम बहुत ज्यादा लोड नहीं लाद देंगे आप पर। हमें पता है कि आप में से कई बच्चे कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं, जॉब कर रहे हैं, we know कि एक दिन में इतना ज्यादा झेल नहीं पाओगे, ठीक है, और कंफ्यूज हो जाओगे। तो उसमें हमारी पेस इस हिसाब से रहेगी कि आप एक दिन में उतना हम करवाएं जितना आप खुद से भी मैनेज कर सकें और आपकी कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी बहुत स्ट्रांग बने, राइट। ये इसका फीचर है। तीसरा एडिशनल फीचर ये है कि इसकी वैलिडिटी तीन साल की है। ठीक है, इसकी वैलिडिटी तीन साल की है, जबकि 2024 वाले कोर्स की वैलिडिटी दो साल की है।
ठीक है, तो अगर आज आप ये कोर्स लेते हैं तो ये पर्टिकुलर कोर्स 2026 तक वैलिड रहेगा और 2024 वाला कोर्स जो है वो वैलिड रहेगा 2025 तक। ठीक है, 2025 यानी कि अगर आप 2025 के प्रीलिम्स को दे रहे हैं, by the time you will be giving 2025 prelims, तब तक उसकी वैलिडिटी खत्म हो जाएगी। ये 26 तक रहने वाला है। तो ये कोर्स लॉन्ग टर्म वाले बच्चों के लिए ज्यादा कारगर साबित होगा। अब इसमें देखो, आप लोग इसमें एनरोल कर सकते हैं, मुझे अब बताने की जरूरत नहीं है, आपको पता लग ही गया। This is the code for the maximum admission discount, यानी कि जो न्यू बच्चे हैं study iq में एनरोल करना चाहते हैं वो इस कोड को यूज करके दोनों ही कोर्सेज को मिनिमम प्राइस पे और मैक्सिमम डिस्काउंट लेके अपने पैसे बचा सकते हैं। जो पुराने बच्चे हैं जिन्होंने कभी ना कभी study iq का कोई कोर्स लिया है, जैसे कि एनसीईआरटी के काफी बच्चे हैं, उनको पता लग रहा है कि एनसीईआरटी ठीक है, हमने एनसीईआरटी कर ली, लेकिन आंसर इवैल्यूएशन भी तो चाहिए। एनसीईआरटी में आंसर इवैल्यूएशन का फीचर नहीं है। ठीक है, वीकली टेस्ट भी ऐसे नहीं होते जैसे यहां पर होते हैं, राइट। तो एक्चुअल एग्जाम की तैयारी आपकी इधर से ही होगी। तो अगर वो अपग्रेड करना चाहते हैं तो इस ईमेल आईडी पर मुझे आप मेल ड्रॉप करें, I will make the arrangements and do the needful, जिससे कि आप अपग्रेड कर पाएं बिना किसी हैसल के, और उसमें आपको जो डिस्काउंट इस कोड से मिलता है उससे थोड़ा सा एडिशनल डिस्काउंट और मिल जाए। ठीक है, तो for that if you have made your mind कि देना ही है पेपर और फायदा लेना ही है, तो इस ईमेल आईडी पे आप मेल ड्रॉप कर दीजिए। हैविंग सेड that, ये इंफॉर्मेशन देना दोस्तों मेरा फर्ज था ताकि आप इन्फॉर्म्ड डिसीजन लें। ठीक है, ये फीचर्स हैं, पीडीएफ में मैं अटैच कर दूंगा, इनको भी देख लेना। आगे बढ़ते हैं। अब हम बात कर रहे थे किसकी, कि इंडियन एयरफोर्स का एक हेरिटेज सेंटर, पहली बार ऐसा हुआ है कि इंडियन एयरफोर्स का एक हेरिटेज सेंटर सेटअप हुआ है इंडिया में। ठीक है, तो ये सेंटर चंडीगढ़ के सेक्टर 18 में आया है। ठीक है, तो मैं तो देखने जाऊंगा। ठीक है, so you people are most welcome to join me. ठीक है, और कोई चंडीगढ़ से यहाँ पे है तो मुझे बता देना, अगर मैंने विजिट किया we will have a cup of tea together, right. तो चंडीगढ़ के सेक्टर 18 में हमारे ऑनरेबल डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने इस हेरिटेज सेंटर को इनॉग्रेट किया था। ठीक है, इसकी कुछ स्पेसिफिकेशंस देख लेते हैं, ये बना कहाँ पे है। सेक्टर 18 में ना एक गवर्नमेंट की प्रेस बिल्डिंग है, उसी प्रेस बिल्डिंग में ये हेरिटेज सेंटर बनाया गया। जैसे ढोलपुर हाउस में भी एक म्यूजियम भी है, ठीक है, ढोलपुर हाउस में म्यूजियम भी है। सो यहां पर भी प्रेस बिल्डिंग के अंदर एक हेरिटेज सेंटर बनाया है, 17,000 स्क्वायर फीट का ये एरिया है। ठीक है, और इसमें जब भी कोई विजिट करेगा तो हमें क्या क्या मिलेगा, हमें 5 विंटेज एयरक्राफ्ट्स देखने को मिलेंगे और हमें मौका मिलेगा कॉकपिट का एक्सपोजर लेने का। ये बहुत एक चस्का रहता है सभी में, ठीक है, कि जब हम प्लेन में मतलब बड़ा मजा आता है, राइट। हम वीडियो गेम्स भी खेलते हैं तो जनरली मैंने तो जब भी मिग 29 फलक्रम मैंने आपको बताया उड़ाया, वो मैंने वीडियो गेम में पर उड़ाया था। ठीक है, अवनी चतुर्वेदी ने ओरिजिनल उड़ाया हुआ है, I I flew it in video game, तो वहां पर कॉकपिट व्यू में बड़ा मजा आता था कि रियलिस्टिक सी फीलिंग आती है, ऐसा सच में लगता है हम कुछ बड़ा कर रहे हैं। तो यहाँ पे विजिटर्स को कॉकपिट एक्सपोजर दिया जाएगा, ठीक है। इसी के साथ फ्लाइट सिमुलेटर्स भी हैं, ठीक है। तो जैसे आप प्लेन में बैठ गए तो वो होता नहीं कि जैसे मूवमेंट करता है तो आपको ऐसे थ्री डी सिमुलेशन में ऐसा लगेगा कि जैसे असली में आप प्लेन उड़ा रहे हैं। तो ये फीचर्स यहाँ पर मौजूद हैं, ठीक है। इसी के साथ साथ यहाँ पे एक बड़ी यूनिक चीज है, Kanpur one vintage aircraft. Kanpur one vintage aircraft Indian air force द्वारा बनाया गया पहला पेटेंट एयरक्राफ्ट था और इसको बनाया था किन्होंने? Late vice marshal Harjinder Singh ने। इन्होंने 1958 में बनाया था, ठीक है। और इसका नाम ऐसे पड़ा कि इनको इन्होंने बेस रिपेयर डिपो होता है एक, वो कानपुर का जो बेस रिपेयर डिपो था वहां पे इस एयरक्राफ्ट को बनाया गया था, ठीक है। तो वहीं से इसको नाम मिला है कानपुर वन विंटेज एयरक्राफ्ट, ठीक है। तो उसका एक प्रोटोटाइप है, ठीक है। प्रोटोटाइप मतलब I think ये उड़ नहीं पाएगा, ठीक है। प्रोटोटाइप का मतलब होता है मॉडल, राइट। तो ये single engine indigenous flying machine थी ये, ठीक है। तो ये कानपुर वन एयरक्राफ्ट भी यहां पर मौजूद रहेगा। वाइस मार्शल हरजिंदर सिंह का नाम इंपॉर्टेंट है, कानपुर वन विंटेज ये इंपॉर्टेंट है, कहां बनाया गया था और अब कहां पर बैठा हुआ है, अब उधर बैठा हुआ है चंडीगढ़ में, ठीक है, हेरिटेज सेंटर में। इसी के साथ साथ एक वन फीट वॉल यहां पे होगी जहां पे 58 विंटेज और रिटायर्ड एयरक्राफ्ट की इमेजेस यहां पर लगा रखी जाएंगी, ठीक है। ये कुछ स्पेसिफिकेशंस हैं। सवाल बड़ा ही सिंपल आएगा, तो बैंकिंग एग्जाम्स और, और अन्य कई तरह के एग्जाम्स में इस तरीके का सवाल आपसे पूछा जा सकता है कि इंडिया का पहला एयरफोर्स हेरिटेज सेंटर जो था वो इनॉग्रेट हुआ है रिसेंटली, कहां पर ये इनॉग्रेट हुआ है, ठीक है। तो correct answer very simple, it's Chandigarh, ठीक है, सेक्टर 18, ठीक है, Chandigarh sector 18, answer C. Arab League पर आते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है, ठीक है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज है। तो अरब लीग ने अभी रिसेंटली सीरिया की मेंबरशिप को रीइंस्टेट किया, 10 साल पहले इसको सस्पेंड कर दिया था, ठीक है। सस्पेंड करने का कारण बेसिकली यही था कि सीरिया में अनरेस्ट चल रही थी, वहां की सरकार अपने ही सिटीजन्स के प्रोटेस्ट को दबाने के लिए बहुत इनह्यूमन तरीकों का इस्तेमाल कर रही थी, ठीक है। तो यहां पर इस न्यूज में हमारे लिए इंपॉर्टेंट है व्हाट इज अरब लीग, इसके हेडक्वार्टर्स क्या हैं, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, एंड सीरिया को बेसिकली उन्होंने क्यों निकाला और इसके वापस शामिल होने का रीजन क्या है, ठीक है। तो अरब लीग जो है ये एक रीजनल मल्टीनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है अरब स्पीकिंग नेशंस का। अब मुझे आप ये सवाल का जवाब दीजिए, क्या अरब स्पीकिंग नेशंस सिर्फ यहीं पे मिलते हैं? ठीक है, ये अफ्रीका है, ठीक है, ये पता ना आपको, ये अरेबियन पेनिनसुला, क्या अरब स्पीकिंग नेशन सिर्फ यहां इस रीजन में मिलते हैं? जवाब दीजिए, क्या अरब स्पीकिंग नेशंस सिर्फ इसी जगह पे मिलते हैं? नो, ये नॉर्थ अफ्रीका के भी जगहों पे मिलते हैं। इजिप्ट में भी अरब बोली, अरबी भाषा बोली जाती है, ठीक है, और इसके हेडक्वार्टर्स जो हैं वो इजिप्ट में ही है, इजिप्ट की कैपिटल कायरो में।
ठीक है, इजिप्ट की कैपिटल कायरो में है, राइट। तो इसमें मिडल ईस्ट के कई कंट्रीज और नॉर्थ अफ्रीका के कई, कई कंट्रीज शामिल हैं। 1945 में ये अस्तित्व में आया था, हेडक्वार्टर कायरो में, और इसका मिशन था कि ये व्यापार को, आर्थिक ग्रोथ को, इकोनॉमिक ग्रोथ को, सॉवरेंटी और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जो इस रीजन के लिए जरूरी है उसको प्रमोट कर सके, उसको प्रिजर्व कर सके। ठीक है, सॉवरेंटी मतलब कि इनमें जो बॉर्डर डिस्प्यूट्स अगर कभी होते हैं कि जैसे कुवैत, इराक, इनमें कई बार रहता है, झड़प रहती थी, राइट, तो इसमें इस चीज़ को प्रमोट और प्रिजर्व करके रखा जा सके। ठीक है, और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के लिए भी काम किया जा सके कि एक प्लेटफॉर्म, एक फोरम प्रोवाइड करे to the leaders of these nations, जिसमें कि अगर आपसी मतभेद कोई है भी तो बातचीत से सुलझाया जा सके। इसके 22 कंट्रीज हैं, 22 मेंबर नेशंस हैं, ठीक है, जो हैं ये आपके सामने। ठीक है, इनको एक बार देख लेना, इनको एक बार रिवाइज कर लेना। मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है वो सीरिया अभी बन गया कि सीरिया को रीइंस्टेट किया जा रहा है, ठीक है, लेकिन एक्चुअल रिलेशंस कैसे होंगे उसके वो डिपेंड करता है कंट्री टू कंट्री पे। अभी फिलहाल सिर्फ अरब लीग का पार्ट दोबारा ये बनेगा, ठीक है, और इन 22 में सीरिया मैंने इंक्लूड कर रखा है, ठीक है, दीज 22 कंट्रीज सीरिया इसमें इंक्लूडेड है। ठीक है, 1945 में जब अस्तित्व में आया था 22 मार्च को, तो वो जो प्रोटोकॉल था उस प्रोटोकॉल का नाम है अलेक्जेंड्रिया प्रोटोकॉल। ठीक है, अलेक्जेंड्रिया प्रोटोकॉल को अडॉप्ट करके 1944 में it came into existence, Arab League. ठीक है, अब सीरिया को सस्पेंड क्यों किया था इसका मैंने आपको बता दिया, ठीक है, ये वायलेंट क्रैकडाउन हुआ था government protest, anti government protest को लेके, and it was not complying with the peace plan, तो दैट इज वाई इसको बाहर निकाल दिया था। अब जो रीएडमिशन हुई है ये बता रहा है कि सीरिया और बाकी अरब गवर्नमेंट्स, बाकी अरब कंट्रीज के बीच में थोड़े से रिलेशंस जो हैं वो कॉर्डियल होने की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। ठीक है, तो ये एक ग्रेजुअल प्रोसेस है जिससे कि सीरिया के क्राइसिस को रिजॉल्व किया जा सकता है। सीरिया में जो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस हुए थे, ठीक है, उससे ये आ, आ, आपको शायद ना पता हो, 2014-15 में ना जो माइग्रेशन रिफ्यूजी क्राइसिस हुए थे यूरोप के, सीरिया उसका हॉटस्पॉट था। ठीक है, सीरिया उसका एक हॉटस्पॉट रहा था, राइट। तो यहां पर वो जो क्राइसिस है उनको रिजॉल्व करने के लिए एक कमेटी बनाई गई comprising of these countries, Egypt, Saudi Arabia, Lebanon, Jordan and Iraq. ये कोशिश कर रहे हैं कि सीरिया जो उस तंगी से निकल रहा है बाहर, उसमें थोड़ी सी हेल्प की जा सके। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट चीज है। एंड uh, इसमें एक ये चीज याद रखना कि अरब लीग में देखो इसको रीएडमिट तो कर दिया गया है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जो अरब स्टेट्स और सीरिया के बीच में जो रिलेशंस थे वो पहले की तरह रिज्यूम हो गए हैं। ये अब डिपेंड करता है इंडिविजुअल कंट्री के ऊपर कि वो किस तरह के रिलेशंस बनाना चाहता है सीरिया के साथ। ठीक है, सो ये एक एडिशनल फैक्ट है। क्वेश्चन इस तरीके का आ सकता है, कर लोगे? प्रिंस तिवारी, आप काइंडली एक बार मेरे को मेल भेज दीजिए chandan dot sharma at study I Q dot com पे, I will resolve this query.
क्या आंसर होगा क्वेश्चन फाइव का? Identify the correct statement in context of Arab League. Regional grouping confined to Arab nations of Arabian Peninsula, not at all. North Africa के कंट्रीज आते हैं। 1945 में बना था, अडॉप्शन ऑफ दुबई प्रोटोकॉल नहीं, अलेक्जेंड्रिया प्रोटोकॉल, ठीक है। Headquarter in Cairo Egypt, yes ये ट्रू है, ठीक है। तो इसमें <laughs> इसमें ये क्या हुआ, इसमें ना इनकरेक्ट होना चाहिए था, है ना, इनकरेक्ट इनकरेक्ट इनकरेक्ट, हाँ ये इनकरेक्ट कर दो, ठीक है, इनकरेक्ट इनकरेक्ट बताओ, वन एंड टू, आंसर ए, ठीक है, आंसर ए बनेगा। <laughs> ठीक है, इसको मैं ठीक कर दूंगा, आंसर ए, ठीक है। इनकरेक्ट पूछा है, इनकरेक्ट बताना था, आंसर ए, ठीक है। कई बार ज्यादा वो स्मार्ट बनने के चक्कर में ना हो जाता है ऐसे, कई बार मुझे लगता है कि बच्चों को फंसाएंगे, खुद फंस जाते हैं, ठीक है, it happens sometimes. Anyways the point is कि इन्फॉर्मेशन आपको पता हो और इस इन्फॉर्मेशन पर कैसा सवाल आ सकता है, उस सवाल को तोड़ना कैसे ये पता हो, ठीक है। अब एक छोटी सी डेवलपमेंट और हुई है, बहुत छोटी सी डेवलपमेंट है। यूपीएससी में तो सवाल शायद ही ऐसा आए, बट बैंकिंग एग्जाम्स में और ईपीएफओ जैसे एग्जाम्स में ऐसे सवाल कई बार बन जाते हैं। अभी रिसेंटली ना मुंबई में फाइनेंस एक्सप्रेस द्वारा सीएफओ यानी चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर्स को अवार्ड देने का एक समागम किया जा रहा है, ठीक है। तो इनके जो आ, वो हैं चीफ गेस्ट, वो हैं union minister of road transport and highway, ठीक है, not ministry of finance, road transport and highway, Nitin Gadkari साहब इसको प्रिजाइड करेंगे। और ये सिक्स्थ एडिशन होने जा रही है अभी 2023 में इन मुंबई, ठीक है। तो ये जो अवार्ड्स हैं, ये अवार्ड्स बेसिकली उन प्रोफेशनल्स को दिए जाते हैं जो बिजनेसेस को बियॉन्ड ऑर्डिनरी आउटकम्स अचीव करने में हेल्प करते हैं, ठीक है, और इसका पूरी कम्युनिटी के ऊपर एक अच्छा प्रभाव पड़ता है, इस तरह के इंडिविजुअल्स को दिया जाता है। तो ऐसा कहा जा रहा है कि जनरली जो चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर्स होते हैं उनकी कॉन्ट्रीब्यूशंस को हम लाइटली लेते हैं, ठीक है, लेकिन वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं किसी भी कंपनी में। एक्चुअल फाइनेंशियल डिसीजंस उनके ऊपर ही होते हैं, ठीक है, कि कौन सा प्रोडक्ट लॉन्च करना है, कौन सा प्रोडक्ट लॉन्च करके वापस ले लेना है, तो chief financial officers are associated with it, ठीक है। तो इनके काम को हाईलाइट करने के लिए, इनके काम को प्रमोट करने के लिए और इनको एनकरेज करने के लिए ये अवार्ड किया जाता है, ठीक है। और इसमें जो अवार्ड्स देने की जो सिलेक्शन होती है वो कैसे होती है कि इंडिया के बेस्ट चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर्स कैसे चूज होते हैं कि एक छह मेंबर्स की एक्सटर्नल जूरी बनती है, ठीक है। एक्सटर्नल जूरी मतलब देखो फाइनेंशियल एक्सप्रेस ये अवार्ड्स होस्ट कर रहा है, तो जो जूरी है वो फाइनेंशियल एक्सप्रेस के बंदे नहीं होंगे, वो होंगे एचडीएफसी या बाकी कुछ और एलिमेंट्स, ठीक है। उनके जो चेयरमैन है वो एचडीएफसी ग्रुप के वाइस चेयरमैन है और मैनेजिंग डायरेक्टर है के के मिस्त्री, ठीक है। तो ये सवाल ना यूपीएससी में इतना जनरली बनता नहीं है, बट बैंकिंग एग्जाम्स में ये डेफिनेटली आ जाता है कि सीएफओ अवार्ड्स थे, एफईसीएफओ अवार्ड्स, तो उनकी सिलेक्शन कैसे होती है? छह मेंबर कमेटी सिलेक्ट करती है, एक्सटर्नल जूरी होती है, उस एक्सटर्नल जूरी के जो हेड होते हैं वो एचडीएफसी ग्रुप के वाइस चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर केकी मिस्त्री हैं। ठीक है, this is a factual information, तो ये पता होना चाहिए। ऑब्जेक्टिव क्या है? सीएफओ को प्रमोट करना, ठीक है, और इसमें एक्स्ट्राऑर्डिनरी आउटकम्स जो बिजनेस के लिए लेके आते हैं। हाँ जी, HDFC bank, HDFC bank aspirant, ठीक है, और जो एक्स्ट्राऑर्डिनरी आउटकम्स लेके आते हैं बिजनेसेस में, उनको थोड़ा सा उनको एनकरेज करना, एक मैसेज देना पूरी कम्युनिटी में, ठीक है, ये इसका ऑब्जेक्टिव है। सवाल ऐसा बनेगा यूपीएससी में जनरली ऐसे आएंगे, आ भी सकते हैं, वैसे कोई रोक नहीं सकता यूपीएससी को ऐसा सवाल पूछने में, क्योंकि जीएस बैंकिंग हमारे सिलेबस का पार्ट है, ठीक है, बैंकिंग हमारे सिलेबस का पार्ट है, फाइनेंशियल सर्विसेज भी हमारे सिलेबस का पार्ट है, राइट, तो उस कॉन्टेक्स्ट में ये आ सकता है पेपर में। बताओ क्या आंसर होगा इसका? They are being convened at Ahmedabad, no, Mumbai में हो रहे हैं। The winners are chosen by department of financial services, ministry of finance. ये ट्रू है, ये भी नहीं है, ठीक है, एक एक्सटर्नल जूरी चूज कर रही है इसको। फाइनेंस मिनिस्ट्री का कोई रोल ही नहीं होगा। जब फाइनेंशियल एक्सप्रेस अखबार है, Indian Express की ही ना एक, जैसे बिजनेस टाइम्स है ना, टाइम्स ऑफ इंडिया का बिजनेस टाइम्स बन जाता है, ठीक है, आई थिंक द हिंदू का भी कोई ऐसा है एक जो प्योरली फाइनेंस न्यूज बताता है, राइट। तो Indian Express का प्योर फाइनेंस के वर्ल्ड की इंफॉर्मेशन देने वाला अखबार है फाइनेंशियल एक्सप्रेस, ठीक है, तो वो इस अवार्ड्स को कन्वीन कर रहे हैं, तो इसमें मिनिस्ट्री का कोई काम नहीं होगा, तो आंसर बन जाता है ऑप्शन डी, ठीक है। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, कल दोबारा मिलते हैं कुछ न्यू आर्टिकल्स, कुछ न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ। उम्मीद कर रहा हूं कि आपकी तैयारी काफी अच्छी चले, ठीक है। अब यहाँ पे ना एक छोटा सा आस्क मी एनीथिंग सेशन रख लेते हैं। तैयारी से रिलेटेड आपको कोई परेशानी अगर फेस हो रही हो तो प्लीज आस्क कि कहाँ से, खासकर जो न्यू स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, जो न्यू स्टूडेंट्स हैं वो अगर कुछ पूछना चाहते हैं तो पूछ सकते हैं। स्वास्तिक, क्लैरिटी किस कॉन्टेक्स्ट में नहीं हो रही? क्या आप जो टेक्स्ट पढ़ते हो क्या उसकी क्लैरिटी नहीं मिल रही? अभी कह रहे हैं कि इकोनॉमिक्स में थोड़ी सी दिक्कत आती है। देखो इकोनॉमिक्स में ऐसा है कि इकोनॉमिक्स में अगर आपने ग्रिप अच्छी करनी है ना, अगर करंट अफेयर्स की ग्रिप अच्छी करना चाहते हो तो सबसे पहले आप स्टैटिक को स्ट्रॉन्ग करो। स्टैटिक को स्ट्रॉन्ग करने के लिए जो रिसोर्सेज हैं, अगर किसी को इकोनॉमिक्स में दिक्कत आती है तो मैं सजेस्ट करूंगा कि सबसे पहले एनसीईआरटी जो क्लास इलेवन ट्वेल्थ में आती हैं उसके मैक्रो इकोनॉमिक्स को आप पढ़ लीजिए, ठीक है। नंबर वन, मैक्रो इकोनॉमिक्स को आप पढ़ लीजिए। दूसरी चीज, शंकर गणेश, ये एक बुक है, ये बुक बहुत ज़्यादा प्रिसाइज है, ठीक है। रमेश सिंह जितनी बल्कि नहीं है, रमेश सिंह थोड़ी सी बल्कि है और वो बहुत से एग्जाम्स को केटर करने के लिए बनाई गई है, ठीक है। तो समटाइम्स अगर तो देखो फाउंडेशन चल रहा है आपका फिर तो रमेश सिंह पढ़ो, लेकिन अगर टाइम की थोड़ी सी कमी है तो शंकर गणेश वाली बुक से आप इकोनॉम इकोनॉमिक्स के इकोनॉमी के जो बेसिक फाउंडेशन है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं, ठीक है। ये दो स्टैटिक चीज़ें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, करंट अफेयर्स तभी समझ लगेंगे। इसके बाद करंट अफेयर्स पे आते हैं। करंट अफेयर्स में एनी मंथली कंपाइलेशन, लेकिन उसको करना ढंग से है, रेगुलर करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रादर देन कि आप ऐसी मंथली कंपाइलेशन करो जिसमें बहुत ज़्यादा दिया हुआ है। कर सकते हो लेकिन उसका फायदा क्या अगर एक महीना करके अगले महीना छोड़ दिया, तो रेगुलर करना इज मोर इंपॉर्टेंट। तो करंट अफेयर्स में कोई भी मंथली कंपाइलेशन आप फॉलो कर सकते हैं एंड उसके अंदर what you need to do और what you can do is कि आ, आप बेसिकली क्या करोगे, इकोनॉमी के सेक्शन को थोड़ा ज़्यादा एम्फेसिस दोगे अगर उसमें दिक्कत आ रही है, ठीक है। इसमें कोई स्कीम है, राइट, एटसेट्रा एटसेट्रा स्कीम है, कोई बैंक रिलेटेड या सेंट्रल बैंक की डिजिटल करेंसी आई है, ठीक है, इंश्योरेंस रिलेटेड रिलेटेड कोई पॉलिसी आई है, उसको फिर ध्यान से यहाँ पे पढ़ा जाता है। तो वो चीज़ें या मंथली कंपाइलेशन से आपका पर्पस सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। Nitin Singhania is also good book, Nitin Singhania की बुक अच्छी है, ठीक है। न्यू आई है अभी मार्केट में, न्यू लॉन्च हुई है, रिसेंटली लॉन्च हुई है, it is a good book, you can refer it, ठीक है, आप रेफर कर सकते हो उसको। ये थोड़ी सी प्रिसाइज है, नितिन सिंघानिया की इलेबोरेट है। इसके अंदर ना सिर्फ ये जो प्रीलिम्स वाले टॉपिक्स रहते हैं, प्रीलिम्स वाले टॉपिक्स कौन से हैं, national income, inflation, balance of payments या external sector etcetera etcetera, public policy, taxes, वो सारा कुछ, ठीक है। जो मेन स्पेसिफिक टॉपिक्स कुछ आते हैं जैसे एग्रीकल्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर, एनर्जी, ये नितिन सिंघानिया में भी इलेबोरेट कर रखे हैं, ठीक है। तो ये चीज रहती है। International relations, see international relations में ऐसा है, international relations purely current oriented रहते हैं, तो उसमें न्यूज़पेपर्स में हम देखो सी राजा मोहन साहब के जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स आते हैं वो मैं करवाता रहता हूँ, ठीक है। डिफिकल्ट आर्टिकल्स होते हैं बट यहाँ पर जिस तरीके से कवर किया जाते हैं वो सिंप्लीफाई हो जाते हैं, ठीक है। इसी के साथ साथ इंटरनेशनल न्यूज़, जैसे सूडान की न्यूज़ हमने कवर की, ठीक है, उससे रिलेटेड एमसीक्यू भी कर लिए, राइट। अरब लीग को हमने कवर कर लिया, उससे रिलेटेड एमसीक्यू कर लिया। तो करंट ओरिएंटेशन में हमने इंटरनेशनल रिलेशंस को करना है, ठीक है, ये वो अप्रोच रहेगी। और इंटरनेशनल रिलेशन में जो आंसर राइटिंग है यार, ये देखो जीएस टू और जीएस थ्री ये लो स्कोरिंग एग्जाम्स रहते हैं यूपीएससी में, इट्स अ फैक्ट, ठीक है। ये बहुत ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी कोई बच्चा हो उसके बहुत अच्छे मार्क्स आ जाते हैं, बट ये लो स्कोरिंग पेपर रहते हैं बिकॉज इनमें ज्यादातर चीजें करंट ओरिएंटेड होती हैं। जीएस टू में आईआर जीएस टू को थोड़ा डिफिकल्ट बना देता है, लेकिन आईआर में अगर हमने आईआर का काम अपना आसान करना है तो उसमें देखो जो इंटरनेशनल इवेंट्स चलते हैं उसके कुछ डायमेंशंस आइडेंटिफाई किया करो कि वो इवेंट है क्या, ये इवेंट क्यों हुआ, इस इवेंट से क्या हो सकता है, और इसका सोल्यूशन क्या निकाला जा सकता है। आईआर को जितना कॉम्प्लिकेट करोगे उतना डिफिकल्ट खुद बना रहे हो आप इंटरनेशनल रिलेशंस को। सिंप्लीफाई करना है, these dimensions are important, और इसके बीच में सेंटर में आप इंडिया को रख दो, ठीक है। जैसे सुदान क्राइसिस की एग्जांपल से समझाता हूं। सुदान क्राइसिस हो क्या रहे हैं ये हमने कवर कर लिया। ओमर अल बशीर को हटाया था, ठीक है, फिर आर्मी की मदद से इंतरिम सरकार बनी थी, इंतरिम सरकार ने भी फिर गिर गई आर्मी में, वो अब क्या जनरल वुहान ने उसको टेक ओवर कर लिया। आरएसएफ और आर्मी में अब झड़प चल रही है, दैट इज द रीजन. तो क्या हो रहा है सुदान में, दो आर्मी और पैरामिलिट्री फोर्स में लड़ाई हो रही है। क्यों हो रही है? क्योंकि आरएसएफ जो है वो स्ट्रांग बन गई थी। क्यों स्ट्रांग बनी थी ये भी हम कवर कर चुके हैं कि रशिया और कुछ और कंट्रीज की हेल्प लेके, ठीक है, मर्सनरीज प्रोवाइड किए थे, रिसोर्सेज मिले थे, तो आरएसएफ पावरफुल बन गई। वो नोट्स में हाईलाइट करके निकाल सकते हो आप, ठीक है। क्या हो सकता है इससे, इसको भी हमने कवर कर लिया है कि अफ्रीका में सुदान जो है वो रेड सी एरिया के पास है, वर्ल्ड का काफी सारा ट्रेड सुएज कैनाल के जरिए उसी पैसेज से निकलता है। तो अब volatile Sudan can impact global trade, can endanger the stability of Africa, right. ये सारी चीजें हैं, ठीक है। इसके सोल्यूशन के लिए क्या है, यूएन अपना बीच में पिक्चर में आ सकता है, पीस कीपिंग फोर्स हो सकती है, एटसेट्रा एटसेट्रा। यहां पे आप क्रिएटिव हो सकते हो। और इंडिया को सेंटर में कैसे लाना है ये आपका थोड़ा सा होमवर्क, ये मैं खुद भी वैसे करवा दूंगा, शायद मैंने हाँ ये किया भी हुआ है हमने सीरीज के अंदर। इंडिया सुदान के रिलेशंस कैसे रहे हैं, इंडिया सुदान के रिलेशंस, इंडिया सुदान के रिलेशंस में जब हमने बात करनी है तो कौन सी डायमेंशंस आएंगी? सबसे पहले इकोनॉमिक, कि बायलेटरल ट्रेड या कोऑपरेशन किस तरीके से हम कर रहे हैं, ठीक है। हमारे इंडियंस वहां जाके कैसा फायदा लेते हैं, हक्की पिक्की ट्राइब कर चुके हैं हम ये, हक्की पिक्की ट्राइब, वहां का कौन सा प्रोडक्ट है जो बहुत यूजफुल है, very good Vaibhav, gum arabic, gum arabic भी हमने कर लिया है, ठीक है। सारी चीजें तो कर ली हैं, उसको कंसोलिडेट करना इसको कहते हैं। तो रादर देन सेम आर्टिकल दोबारा पढ़ने के आप वही इंफॉर्मेशन को ऐसे ऑर्गेनाइज करो, यहां पे आप अपनी एनर्जी सही से यूटिलाइज कर रहे हो। क्या इस बात को अप्रिशिएट कर पा रहे हैं आप जो अभी बताया? ठीक है। इकोनॉमिक, सोशल यानी कि पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट अगर है वो कैसा है, ठीक है। इकोनॉमिक में भी फर्दर क्या आता है कि बायलेटरल ट्रेड कितना है, कौन से प्रोडक्ट्स हमारे मेन प्रोडक्ट्स हैं, ठीक है। और कोई अगर प्रोजेक्ट है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट, उसमें क्या इंडिया सुदान की ही हेल्प कर रहा होगा, वैसे सुदान तो क्या करेगा, तो क्या कोलैबोरेशन हो रही है या नहीं। फिर टेक्नोलॉजी में क्या हम एक दूसरे की कोई मदद कर रहे हैं, जॉइंट डिफेंस एक्सरसाइजेस कुछ करते हैं हम एक दूसरे के साथ, या डिफेंस में हमने कुछ सीखा, ठीक है। और पॉलिटिकली इंटरनेशनल फोरम में क्या सूडान इंडिया को सपोर्ट करता है जगह जगह पे या अगेंस्ट है उसके, ये चीजें आती रहती हैं। हर जगह सारी डायमेंशंस नहीं होगी, कई बार पॉलिटिकली हो सकता है कि कुछ खास इतना रेलिवेंट एंगेजमेंट हो ही ना, ठीक है। तो ये इस तरीके से आपको इंटरनेशनल रिलेशंस को तैयार करना है, ठीक है। जिनका ये डाउट था मैं उम्मीद करता हूं कि इसको समझ आ गई है, ठीक है। This is the way how you should prepare IR. United Nation organisation को तैयार करना है, ये एनसीईआरटी है, contemporary world politics, twelfth I think eleventh या ट्वेल्थ की पॉलिटिकल साइंस की एनसीईआरटी है, उसको रेफर करो, ठीक है। यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के आ, आप वेबसाइट पे भी जा सकते हो या इंटरनेट पे आप यूएन यूपीएससी सर्च करना तो आपको बहुत सारा मटेरियल मिल जाएगा जहां पे एक स्ट्रक्चर के साथ आप तैयार करोगे। लेकिन अगेन पीएचडी करने नहीं बैठना, very clearly saying, some people and some faculty members also, उनसे भी कई बार हो जाता है कि देखो यार हम टीचर्स हैं, हमें ज्यादा रिसर्च करना पड़ेगा, उस ज्यादा रिसर्च में से काफी सारी चीजें हमारी अंडरस्टैंडिंग के लिए, लेकिन आपकी यूटिलिटी के लिए उसमें से बहुत थोड़ा सा पार्ट है, उसको सही से कर लिया पेपर निकल जाता है। बट गलती क्या करते हैं बच्चे, वो बन जाते हैं इंटरनेशनल नहीं, ये इंडियन फॉरेन सर्विस पहले ही बन जाते हैं पेपर क्लियर करने से पहले ही, तो वो सारा कुछ छोड़ देंगे, हिस्ट्री पॉलिटी गई तेल लेने, हम तो जी यूएन की वेबसाइट पे जाके सारा कुछ पढ़ेंगे। पढ़ना है, रेफर करना है, बट सिलेक्टिवली, ठीक है, सिलेक्टिवली करना है, राइट। और time to time monthly compilation in explained section in our series, United Nations का जहां जहां पे इंपॉर्टेंट कोई डेवलपमेंट होती है पर्टिकुलरली उसके रेफरेंस में तो हम भी यहां पे डिस्कस करेंगे। तो हो सकता है जो आपका सवाल बने वो as such UN in whole के ऊपर ना सवाल आए, वो सिर्फ उस चीज के ऊपर सवाल जनरली बनेगा जो करंट में चल रहा है, ठीक है। कि मान लो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में कुछ बहुत बड़ी डेवलपमेंट हो गई, कोई बहुत बड़ा चेंज हो गया, ठीक है। योजना कुरुक्षेत्र, यस, योजना Kurukshetra, the way Prashant sir, हाँ प्रशांत तिवारी सर, आपको पता होगा, हिंदू वाले सर, जिस तरीके से योजना एंड कुरुक्षेत्र को डिस्कस करते हैं, कवर करते हैं, इट इज रियली कमेंडेबल। अब योजना कुरुक्षेत्र में मैं आपको दो इंपॉर्टेंट चीजें बताता हूं। पहली चीज कि ये प्री के ओरिएंटेशन में नहीं बनी होती योजना कुरुक्षेत्र। Yojana Kurukshetra is like editorials, editorial की कंपाइलेशन है। हर महीने एक मुद्दा लेते हैं। Kurukshetra generally agriculture related issues को पकड़ते हैं, रूरल इंडिया को पकड़ते हैं, योजना ओवरऑल सारे इश्यूज को पकड़ लेते हैं, टूरिज्म, कल्चर, फेडरलिज्म, राइट, कुछ जियो पॉलिटिक्स का भी कोई इशू आ जाएगा, टेक्नोलॉजी के ऊपर कोई इशू आ जाएगा। तो वहां पर अलग अलग एडिटोरियल्स आते हैं जिनकी कुछ डायमेंशंस होती हैं, तो उनको पढ़ के, तो उनको थोड़ा सा रीड करके पर्सपेक्टिव बिल्ड किया जाता है, ठीक है। लेकिन ये समझना कि उसी एडिटोरियल के बेसिस पे कुछ आएगा वो सही नहीं है, ठीक है। आप एडिटोरियल पढ़ोगे, मान लो फेडरलिज्म के ऊपर आपने एडिटोरियल पढ़ा, योजना की कुछ आर्टिकल्स पढ़े या समरी देखी प्रशांत सर की, ठीक है, तो उसमें क्या होगा, What will happen there, उसमें लेट्स से फेडरलिज्म है, ठीक है, तो कॉन्सेप्ट ऑफ फेडरलिज्म सबसे पहले तो इसकी क्लैरिटी आपको करनी है। जब अपने नोट्स बनाओगे तो ऐसे बनाओगे, कॉन्सेप्ट ऑफ फेडरलिज्म की क्लैरिटी होनी चाहिए। फिर क्या फेडरलिज्म सिर्फ नेशनल लेवल पर होता है या इंटरनेशनल फेडरलिज्म भी है? फेडरलिज्म का जो कॉन्सेप्ट का central idea, it is power sharing. तो power sharing within one nation among the states and states and centre भी होता है, इंटरनेशनल लेवल पर भी होता है। UN is an example, UN में भी हम ग्लोबली पावर शेयरिंग तो कर रहे हैं, तो वहां पर भी इंटरनेशनल लेवल पर भी हो जाता है। European Union is also an example of federalism कि अपने अपनी कंट्रीज हैं और वो भी चीजें चल रही हैं दूसरी, ठीक है। इसका कॉन्सेप्ट, इसमें फिर इश्यूज बताए जाएंगे, अलग अलग योजना के एडिटोरियल्स आएंगे ना, उसमें अलग अलग इश्यूज आएंगे फेडरलिज्म से रिलेटेड। अब उसमें बहुत एक्सपैंड किया होगा, आपने एक लाइन में उस इशू को लिखना है, फिर उस लाइन को, इस आर्ग्यूमेंट को सपोर्ट करने के लिए अलग अलग एडिटोरियल में एग्जाम्पल्स दी होंगी, वो एग्जाम्पल चार वर्ड्स में लिखो, नोट्स के अंदर चार वर्ड्स, वो चार वर्ड्स पढ़ के आपको सारी कहानी याद आ जानी चाहिए, ठीक है। इश्यूज के साथ साथ एडिटोरियल्स में सॉल्यूशंस भी दिए होंगे। ये बहुत योजना की जो सबसे अच्छी यूटिलिटी है ना, ये सॉल्यूशंस जो देते हैं ना, ये सजेशंस, वो है, ठीक है। सॉल्यूशंस आपने सेम अप्रोच फॉलो करनी है, इसी के साथ साथ ये कुछ डाटा भी प्रोवाइड करते हैं, उस डाटा के लिए आप इशू वाइज डाटा के लिए एक अलग कॉपी या डायरी बना सकते हो, ठीक है। खुशी, योजना की समझ लग गई? परमार दिव्येश आपने पूछा था, हाँ योजना कुरुक्षेत्र, आई होप आपको समझ लग गया। परमार दिव्येश काइंडली कंफर्म, ठीक है। वैसे ये सारी चीजें ना P2I में हो जाती हैं। P2I में देखो अब क्या करेंगे हम, देखो ये ये अप्रोच जो है ना, ये अप्रोच, ये एक तो फाउंडेशन में तो साथ साथ आपको बहुत सारा अपना नॉलेज बेस पहले बनाना पड़ता है। नॉलेज बेस बनेगा कि अब पॉलिटी में लक्ष्मीकांत के बेसिक्स पता नहीं है, चलेगा योजना पढ़ने फेडरलिज्म, कुछ समझ नहीं लगेगा। तो पहले बेस बनाना जरूरी है। जनवरी तक बेस बनने के बाद ये जो मेंस में मैंने बताया ना, मेंस में हमने आंसर एनरिचमेंट प्रोग्राम बनाना है, उसमें क्या करते हैं, उसमें अलग अलग टॉपिक्स आइडेंटिफाई करेंगे जिस पर सवाल बन सकता है। उस सवाल को इसी डायमेंशन में हम आपका एक ए फोर शीट या दो ए फोर शीट पे पूरी डायमेंशंस कवर करवाएंगे, ठीक है। कि कोई मुद्दा है, वो मुद्दा क्या है, वो मुद्दा क्यों हुआ, उस मुद्दे से क्या हो सकता है, उसका सिग्निफिकेंस या फिर उसका इंपैक्ट, और इस मुद्दे को सही करने के सोल्यूशंस क्या हैं, और इसमें जहां जहां पर रेलिवेंट डाटा आ रहा है वो डाटा बताया जाएगा। योजना का हर एडिटोरियल इन डायमेंशंस के बेसिस पे आप अपने नोट्स बना सकते हैं, ठीक है। इन डायमेंशंस के बेसिस पे आप अपना नोट्स बना सकते हैं, ठीक है। एंड फर्दर क्वेरीज के लिए आप काइंडली मुझे ईमेल ड्रॉप कर दीजिए, ठीक है। You have my email. <clears throat> This is the email ID chandan dot sharma at study I Q dot com. ठीक है, कभी कभी क्लासेस में थोड़ा एंगेज होने से थोड़ा सा कभी कभी शेड्यूल बिजी हो जाता है या कंटेंट वर्क होता है, but I try my best कि सबके आंसर में जवाब दे दूं। ठीक है, कई बार शेड्यूल रिलेटेड कोई क्वेरी आ जाती है, कई बार जैसे एनसीईआरटी के बैच एट के काफ़ी स्टूडेंट्स कह रहे थे कि शेड्यूल नहीं समझ आ रहा, तो अगर जवाब नहीं भी मिला, एक बच्चे को मिल गया और टीम को साथ के साथ रिपोर्ट कर दिया मैंने कि शेड्यूल की क्वेरी सॉल्व कर दी जाए। ठीक है, तो डोंट वरी, वो जो मेल आता है ना मेरे पास ही आता है। ठीक है, चलो।